अच्छा देखें, तो हम अभी एक काम कर रहे हैं, Figma को स्टार्ट करते हैं और Figma को स्टार्टिंग से ना पढ़ते हैं। तो ये Figma का पेज है, मैं Figma को बंद कर देता हूँ और बिल्कुल एक नए तरीके से ओपन करता हूँ गूगल से। तो Figma जो है वो मैंने ओपन किया है। तो जब मैं Figma को ओपन करता हूँ तो अ, यहाँ पर ये जो मैसेज आ रहा है ये कह रहा है कि ख़रीदने के लिए। तो अ, अभी डेवलपर मोड इसके अंदर भी होता है वैसे, जो आप पूछ रहे थे ना, वो डेवलपर मोड इसके अंदर भी है। वो आपको सारे H T M L, C S S और रिएक्ट के कोड वोड सब दिखा देता है, लेकिन वो फिर ज़ाहिर है पेड वर्जन में। तो हमें अभी इसे नॉट नाउ करना है। और ये एक मुझे मेन स्क्रीन खुल के मिलती है Figma की। तो यहाँ से अब हमें अपना काम शुरू करना है। सबसे पहले तो हमें ज़रूरत है अपने लेफ्ट साइड को देखने की। तो लेफ्ट साइड में यहाँ पर देखें, एक Figma का यहाँ से एक ऑप्शन है। ये एक ड्रॉप डाउन मेन्यू है, इसको जैसे ही आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर फाइल, एडिट और प्लगइन्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं। इससे हम बाद में देखेंगे अभी थोड़ी देर बाद। तो उसके नीचे अगर मैं आऊँ तो ये है आपकी वेबसाइट का नाम। इसे आप डबल क्लिक करके यहाँ से आप अपने नाम को चेंज भी कर सकते हैं। जो आप वेबसाइट अपनी बना रहे हैं जाहिर है उसका कोई नाम तो रखेंगे ही, तो आप अपनी वेबसाइट को नाम दे सकते हैं यहाँ से, ठीक है। उसके बाद फाइल का ऑप्शन है और एसेट का ऑप्शन है। एसेट के ऑप्शन को अभी आप भूल जाएँ, ये हम थोड़ी देर बाद देखेंगे। फाइल के ऑप्शन में आप आ जाएँ। फाइल के ऑप्शन में यहाँ पर है पेजेस। ये जो पेजेस वाला ये जो टैब है इसके अंदर पेज वन मौजूद है यहाँ पर, ठीक है। और उसके नीचे लेयर्स है। लेयर्स में अभी कुछ भी नहीं है, पेजेस के अंदर एक पेज वन मौजूद है, ठीक है। तो अगर मैं इस पेज को डिलीट कर दूँ या मैं एक नया पेज बना लूँ, तो मैं नया पेज भी बना सकता हूँ। ये नया पेज ऐसा है कि एक पेज के ऊपर आप कंप्लीट अपनी वेबसाइट बना सकते हैं, और पेज टू को सेलेक्ट करेंगे तो वो वाली जो आपने बनाई थी वो पेज वन के ऊपर बनाई थी, तो वो पेज वन पर रहेगी और पेज टू आपके पास एक नया पेज जो है वो खुल कर आ जाएगा। तो मतलब आप बहुत सारे पेजेस अलग अलग बनाकर अलग अलग चीजें कर सकते हैं। जैसे एक पेज में सपोज करें आपने वेब, वेब एप्लीकेशन बना ली लैपटॉप के लिए, मतलब कंप्यूटर के लिए, और दूसरे पेज में आपने उसी को रिस्पॉन्सिव करने के लिए पूरे मोबाइल की शक्ल बना ली कि मोबाइल पे किस तरह दिखेगा। तो अगर आप देखेंगे ना तो अलग अलग पेजेस में आप कर सकते हैं ये। खैर, तो जितना आप प्लस करते जाएंगे उतने पेजेस वो बनाते जाएगा। अभी मैं पेज टू को सेलेक्ट करके डिलीट के बटन को दबा रहा हूँ, यहाँ से राइट क्लिक करके पेज डिलीट कर दे रहा हूँ। तो पेज वन में अभी हम काम करेंगे। और यहाँ से इस नीचे ये जो पैनल है ना आपके पास, इस पैनल को देखते हैं। इसमें जब इससे पहले हमने इसे देखा था तो इसमें अ, चीजें ऊपर की तरफ थी, लेकिन अभी कोई अपडेट आई है इसकी, शायद ये चीजें नीचे की तरफ कर दी हैं। तो ये जो पैनल है ये नीचे है, और यहाँ से सबसे पहले आपको देखना है इस फ्रेम को। दोबारा से रिपीट करते हैं, मतलब कोई भी लॉस्ट नहीं होना चाहिए आप में से। देखें, Figma के गूगल पर गया, Figma को ओपन किया। अगर आपने इससे पहले ओपन नहीं किया तो आपसे कहेगा लॉगिन करने। आप लॉगिन कीजिएगा, अपने गूगल की आईडी से लॉगिन कीजिएगा और आप यहाँ पर पहुंच जाएंगे। जब आप इस जगह पर आ जाएंगे, हो सकता है आप इस जगह पर डायरेक्ट ना आए, वो यहाँ राइट साइड पर ऊपर की तरफ, राइट साइड पर ऊपर की तरफ आपको अ, दे रहा होगा कि क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट करके या कुछ ऐसा ऑप्शन होगा, तो वहां पर आप क्लिक करके इस पेज पर आ जाएंगे। ठीक है, ये इतना मुश्किल नहीं है। उसके बाद जब आप इस पेज पर आ जाएंगे तो आपको ये सारी चीजें दिखती हैं। इसमें यहाँ पर डबल क्लिक करके आप अपनी वेबसाइट का नाम चेंज कर लीजिएगा जिस पर आप अभी बनाने जा रहे हैं, तो उसे आप एक नाम दे सकते हैं। और यहाँ पर आपके पास पेज वन बाय डिफॉल्ट होगा, तो उस पेज वन के अंदर ही हमें काम करना है। ठीक है, तो पहला, सबसे पहला काम हमारा क्या है स्टेप वन में, कि हम इसे फ्रेम एक देंगे। तो जैसे ही यहाँ पर नीचे की तरफ ये वाला जो फ्रेम है इसको मैं क्लिक करता हूँ, तो क्लिक करते ही ये हाईलाइट हो जाता है। और राइट साइड पर इस जगह पर आपके पास यहाँ पर कुछ चीजें पूछता है, जैसे कि आपको अ, कौन सा वाला जो है वो अ, चाहिए, लेआउट चाहिए। तो आप इसमें बता सकते हैं कि आप डेस्कटॉप के लिए काम कर रहे हैं या मैकबुक एयर के लिए काम कर रहे हैं, या आप मोबाइल की स्क्रीन अगर चाहते हैं तो इवन के सोशल मीडिया वगैरह भी अगर आप ओपन करते हैं तो ट्विटर ये वो सारी चीज़ें उसके हिसाब से साइजेस बने हुए हैं सारे इसके। तो हम डेस्कटॉप, फोन को भी ट्राई करते हैं, देखिए फोन में आईफोन सिक्सटीन आपको दिखा देगा, ये सारी चीज़ें आपको नजर आएंगी। खैर, हम डेस्कटॉप पर जाते हैं और डेस्कटॉप पर जाने के बाद हम यहाँ से डेस्कटॉप को सेलेक्ट करेंगे। डेस्कटॉप पर जाएंगे और डेस्कटॉप को सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, अब जो आपके पास ये वाइट कलर का पेज नजर आ रहा है, ये वो आपका पेज है जिसके ऊपर आप बनाना शुरू करेंगे अपने काम को, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो देखें, अभी मैं इस पेज को छोटा करता हूँ।
ये जो पेज मैंने छोटा किया है, ये मैंने कंट्रोल के बटन को दबाकर अपने माउस से, जो मेरे माउस का व्हील है उस मैंने अपने माउस के व्हील को आगे की तरफ किया तो ये छोटा अ, नहीं बड़ा हो रहा है। आगे की तरफ करने से जूम इन होता है, और माउस के व्हील को पीछे की तरफ करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो जूम आउट हो जाएगा। ठीक है, कंट्रोल के बटन को दबा के। अब जिनके पास माउस नहीं है अभी, जो लैपटॉप के माउस पैड से काम करते हैं, तो उनको ये करना है कि लैपटॉप के माउस पैड से पैड से आप इसके ऊपर आ जाएं, कंट्रोल के बटन को आपको दबाना है, और जैसे कि मोबाइल के ऊपर आप यूट्यूब वगैरह की वीडियो या किसी तस्वीर को जूम करते हैं ना दो उंगलियों से, तो उसी तरीके से आप अपने माउस पैड के ऊपर जूम कीजिएगा ऐसा, तो वो आपको इस तरह बड़ा करके दे देगा और छोटा भी कर देगा। ठीक है, जूम आउट जूम इन। ठीक है, जिनके पास माउस नहीं है अभी फिलहाल तो वो इस तरह भी कर सकते हैं। तो एक दफा आप अपनी स्क्रीन को इस तरह सेट कर लें जिस पर आपको ये पूरी स्क्रीन नजर आ रही है और आप कंफर्टेबल हो गए। ठीक है, अब यहाँ पर अगर आपको इस स्क्रीन को ऊपर नीचे करना है इस तरीके से, तो आप अपने माउस का जो व्हील है उससे इस पेज के ऊपर ले जाकर प्रेस करेंगे, मतलब क्लिक करेंगे, और क्लिक करने के बाद वो इसे पकड़ लेगा। आप इसे कहीं भी मूव कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसे एक यहाँ पर रख देता हूँ। तो ये है वो पेज जो मैंने अभी डेस्कटॉप को सेलेक्ट करके बनाया है। अब मुझे क्या करना है, ये जो डेस्कटॉप है ना इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ये जो नाम लिखा हुआ है ऊपर देखें यहाँ पर डेस्कटॉप वन लिखा है ना, इससे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं इसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर नीचे आपको इसका साइज दिखेगा 1440 बाय 1024, 1440 बाय 1024, ये इसका साइज है। अब ये जो साइज है, जब आप इसको डबल क्लिक करेंगे तो आप इसे यहाँ से चेंज नहीं कर सकते, ये गायब हो जाएगा। तो दोबारा से डेस्कटॉप को क्लिक करें, ये जो 1440 बाय 1024 है, ये आपको यहाँ विड्थ इस जगह पर अगर आप आए ना राइट साइड पर, तो लेआउट के अंदर, लेआउट के अंदर आपको विड्थ और हाइट मिलती है। तो आप इसकी विड्थ को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मैं अभी इसे 1200 रख देता हूँ। ठीक है, तो 1200 जैसे ही मैंने किया तो ये पेज थोड़ा छोटा हो गया। और यहाँ तक अभी हमें ये बात समझ में आई कि पेज किस तरह बनाते हैं। फ्रेम को सेलेक्ट किया, डेस्कटॉप को सेलेक्ट किया, दोबारा डेस्कटॉप को सेलेक्ट कर लिया और ये पेज मेरे पास आ जाएगा। इसे जूम इन जूम आउट कैसे कर सकते हैं वो हमने देखा, पकड़ के किस तरह इसे पैन करके ऊपर नीचे मूव करवा सकते हैं। पैन का ऑप्शन वैसे यहाँ पर भी होगा। हैंड सिलेक्शन, हाँ देखें अगर आपके पास माउस नहीं है जाहिर है, तो आप इस वाले ऑप्शन में आके ना हैंड टूल, इस हैंड टूल को सेलेक्ट करके भी आप इसको पकड़ के इस तरह मूव करवा सकते हैं। ठीक है, तो ये मूवमेंट के लिए ये वाला सेलेक्ट कीजिएगा हैंड टूल। खैर, जब मैंने इसको अभी मूव दोबारा ले लेता हूँ मैं, ज़्यादातर मैं मूव पर ही रखूँगा, ठीक है। तो मैं मूव पर आ गया और डेस्कटॉप के इस नाम को जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पर लेआउट मिलता है। लेआउट के अंदर यहाँ पर विड्थ इसकी मिलती है और हाइट इसकी मिलती है। तो विड्थ और हाइट उसको आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करेंगे, वैसे ज़्यादा एडजस्ट मत कीजिएगा, हाइट को वैसे ही रहने दें क्योंकि हाइट हम कम ज़्यादा करेंगे। कम हाइट क्या होगी, कम ज़्यादा होती रहेगी। जैसे जैसे मेरा कंटेंट बढ़ेगा तो मैं हाइट इसकी बढ़ाता रहूँगा, है ना। तो हाइट की टेंशन नहीं लेनी आपको। आपको विड्थ अपने हिसाब से एडजस्ट करना है। फोर्टीन फोर्टी जो है ना वो आपकी स्क्रीन के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो बड़ा हो जाता है, तो आपको ना अ, मैं इसीलिए मैंने ट्वेल्व हंड्रेड रख लिया ताकि एक ही स्क्रीन के ऊपर मेरा पूरा जो मैं बनाऊँगा वो मुझे नज़र भी आए। तो जी, तो सबसे पहले अभी हम क्या करने वाले हैं, अभी जो ये मेरी स्क्रीन है, इस स्क्रीन के ऊपर मैं ये करने वाला हूँ कि इसकी प्रीव्यू को देखने वाला हूँ। तो प्रीव्यू को किस तरह देखूँगा मैं, जो मेरा ये डेस्कटॉप है ना, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा यहाँ से, और यही सेम डेस्कटॉप आप इसके नाम को यहाँ से सेलेक्ट करें या लेयर्स के अंदर जो डेस्कटॉप लिखा आ रहा है यहाँ से सेलेक्ट करें, एक ही बात है। तो डेस्कटॉप को आप सेलेक्ट कर लें और राइट साइड पर देखेंगे ना तो आपको यहाँ पर एक प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, प्रेजेंट के नाम से आ रही है। तो इस प्रेजेंट को जब आप क्लिक करेंगे तो ये एक नया टैब आपके लिए ओपन कर देगा। और इस नए टैब में इस नए टैब में अभी ये ओपन करके दे रहा है आपको। तो ये जो है, ये जो आपको नजर आ रहा है, ये इसने आपको यही दिखा है। अब आप जैसे जैसे आप अपने काम को करते जाएँगे तो वो जो है ऐसे अ, दिखाता जाएगा आपको, ठीक है। अब डेस्कटॉप, जी, तो ये जो पेज मैंने बनाया था वो पेज जो है वो इसके ऊपर अभी आ चुका है। अभी ये जो है इसे कंटिन्यू करते हैं हम। और ये जो मेरा पेज है इसको मैंने वापस से 1440 बाय 1024 का जो साइज था वो कर दिया है। और साइज को कैसे किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं विड्थ जो है ना इसकी वो 1440 अगर आप कर देंगे तो वो कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ विड्थ, और यहाँ से हाइट। हाइट का मैं दोबारा से कहता हूँ कि हाइट से बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, हाइट कम और ज़्यादा हम करेंगे। तो हाइट से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब इसमें सबसे पहला काम पता है क्या करना है? सबसे पहला काम ये करना है कि आपको ये जो डेस्कटॉप है ना, इस डेस्कटॉप को सेलेक्ट करें, चाहे यहाँ से कर लें लेयर्स के अंदर से। ये जो वाइट आपके पास पेज बनकर आया है, और इसमें आप राइट साइड पर आकर नीचे की तरफ आए, यहाँ पर आपको एक मिलेगा लेआउट ग्रिड। इस लेआउट ग्रिड को आप क्लिक करें। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस लेआउट ग्रिड को, तो छोटे छोटे से ग्रिड्स बनकर आ जाएंगे। इन ग्रिड्स को अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो देखें, ये छोटे छोटे से ग्रिड्स बने हुए हैं। ठीक है। अब करना क्या है कि यहाँ पर देखें एक ऑप्शन है लेआउट ग्रिड सेटिंग के नाम से। ये जो छोटा सा आइकन बना हुआ है ना, ये इसको क्लिक करें तो आपके पास ये ओपन होकर आ जाएगा, ये वाला। अब इस मेन्यू में से ये जो ऊपर ग्रिड लिखा है ना, यहाँ से आप कॉलन सेलेक्ट कर लें। ठीक है, यहाँ से आपने क्या सेलेक्ट कर लिया, कॉलन सेलेक्ट कर लिया। अब ये जो काउंट लिखा है, इस काउंट को आप यहाँ से ट्वेल्व कर दें। जब आप इसे ट्वेल्व कर देंगे तो आपके पास ऐसे बारह लकीरें जो हैं वो कॉलन की शक्ल में आपके पेज के ऊपर आ जाएंगी। ठीक है। अब इतना काम आपने कर लिया। अब जो देखें यहाँ पर जो ये लिखा है ट्वेंटी लास्ट में, ये इन लाइनों के बीच का जो गैप है ना वो ट्वेंटी है। और ये जो लिखा है मार्जिन, मार्जिन आपको पता है बाहर की साइड का गैप होता है। तो लेआउट को अगर मैं यहाँ से दे दूं ना, जैसे कि फिफ्टी दे दूं, तो आप देखेंगे कि बाहर की तरफ से फिफ्टी पिक्सल छोड़ के उसने फिर ये कॉलम्स बना लिए सारे। समझ आ रही है बात? तो मार्जिन वैसे नॉर्मली हम नहीं देंगे, लेकिन ज़रूरत पड़ेगी तो देंगे भी। तो इससे हम ज़ीरो कर देते हैं, एंटर। ये जो लेआउट है ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नहीं आए बन के, ये सिर्फ आपकी हेल्प करेंगे कि आपकी चीज़ें जो है ना वो एक अलाइनमेंट में आ जाए। ठीक है। अभी ये जो एक पॉपअप विंडो खुली है ना, इसको मैं बंद कर देता हूँ, क्लोज कर दिया मैंने। अब ये ले, लेआउट ग्रिड लिखा है, यहाँ से देखें ट्वेल्व कॉलन के बाद एक छोटा यहाँ पे एक आई बनी हुई है छोटी सी, देखें हाइड करने के लिए और शो करने के लिए। तो जब भी आपको इससे काम ना हो तो आप इसे हाइड कर सकते हैं, और दोबारा से जब आपको देखना है तो आप इसे शो कर सकते हैं। तो ये आपकी हेल्प करने के लिए, ये आपके वेब पेज के ऊपर नहीं आता, ये सिर्फ आपकी हेल्प करने के लिए कि आपकी चीजें इसके अलाइनमेंट में किस तरह आएंगी। तो चलें मैं अभी लेआउट को अपने क्या कर रहा हूँ, शो कर रहा हूँ, और ये इस तरीके से अभी मुझे नजर आ रही है।
अब मैं सबसे पहला काम क्या करने वाला हूँ, मैं सबसे पहले ऊपर की तरफ अपने एक लोगो को और नेविगेशन बार को बनाता हूँ। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, अभी फिलहाल मैं एक टेक्स्ट ले लेता हूँ। अच्छा, टेक्स्ट लेने का क्या तरीका है, जो नीचे की तरफ ये पैनल है, इस पैनल में से आप टी को क्लिक करेंगे तो वो टेक्स्ट है। वरना अगर आपके पास ये पैनल आ ही नहीं रहे तो आप अपने कीबोर्ड से भी टी को प्रेस करेंगे ना, टी के बटन को, तो आपके पास वो टेक्स्ट आ जाएगा। तो खैर, आप जैसे भी करके बटन को प्रेस करके या यहाँ से सेलेक्ट करके टेक्स्ट को ले लें और अपने पेज के ऊपर क्लिक कर दें। मैंने क्लिक कर दिया, देखें वो छोटा सा एक ब्लिंक हो रहा है वहाँ पर। तो इसमें मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर कुछ भी, जैसे कि यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पर मैंने फैशन लिख लिया है। अब वो बहुत छोटा सा है, उससे बड़ा किस तरह करें, तो आप अपनी स्क्रीन को जूम कर सकते हैं और इसे सेलेक्ट करके, सही से सेलेक्ट करके, और इसे जो है कॉर्नर से पकड़ के आप इसे नहीं बढ़ा सकते। ठीक है, हम इस तरह नहीं करेंगे। दोबारा से सेलेक्ट करके आप क्या करेंगे, जब भी किसी के साइज को आपको बड़ा करना हो, किसी भी चीज के साइज को बड़ा करना हो, तो उसमें एक चीज का ख्याल ये रखा जाता है कि आप उसके एस्पेक्ट रेशो को खराब ना कर दें। मतलब देखें, अगर एक इमेज है, अगर आप उसको विड्थ में बड़ा करते हैं और हाइट में वो उतनी ही रहती है, तो जाहिर है ना वो अजीब एक अ, लंबी सी इमेज हो जाएगी विड्थ में। और अगर आप किसी हाइट को बढ़ाते हैं और विड्थ को नहीं बढ़ाते, तो वो स्ट्रेच हो जाएगी ऊपर नीचे की तरफ से, मतलब वो खिंची हुई तस्वीर हो जाएगी। तो आप क्या करते हैं, जब भी आप हाइट को बढ़ाते हैं तो आप विड्थ को भी साथ में बढ़ाते हैं, तो उसका एस्पेक्ट रेशियो जो है वो मेंटेन होना चाहिए। ऐसा ना ऐसा ना हो कि वो मतलब एक तरफ से जो है ना वो अ, कम हो जाए और एक तरफ से स्ट्रेच हो जाए। ठीक है, तो खैर हमें अगर किसी भी चीज़ के साइज को बढ़ाना है तो हम उस पर क्लिक करते हैं, और क्लिक करने के बाद ये जो आइकन है ना मूव का, ये जो एरो बना हुआ है, इसके साथ में जो आपको यहाँ पर एरो मिलता है उसके अंदर एक स्केल लिखा है, देखें स्केल लिखा है। ये स्केल अगर आपके पास ये पूरा पैनल ही नहीं आ रहा है तो फिर आप के के बटन को भी प्रेस कर सकते हैं। फैशन को सेलेक्ट करके के के बटन को प्रेस करेंगे तो स्केल आपके पास आ जाएगा, वरना यहाँ से जाके सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट किया आपने, अब मेरा स्केल सेलेक्ट हो गया। कैसे पता, यहाँ पर देखें आइकन स्केल वाला आ गया इस जगह पर। तो अब मैं इसको पकड़ के क्या कर सकता हूँ, इसके साइज को बढ़ा सकता हूँ।
ठीक हो गया। अब मैं अपने पेज को थोड़ा छोटा करता हूँ और वापस से आते हैं यहाँ पर। अब सबसे पहले तो मैं अपने फैशन को यहाँ इसके लेआउट के बराबर कर लेता हूँ। ठीक है, रख दिया मैंने, उसने खुद ही से स्नैप कर लिया। मतलब मैं दूर था, जैसे मैं करीब आया इसने रेड लाइन दिखाई और वो उसको उसने वहाँ पर स्नैप कर लिया। इसको देखना है ये किस तरह लग रहा है, तो आप यहाँ पर अ, देख सकते हैं। यहाँ पर वो इस तरह देखेगा। मुझे लगता है ये फैशन जो है वो सही है, थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए और शायद थोड़ा बड़ा भी होना चाहिए। तो वापस से जाते हैं इधर। पहले तो इसके स्केल को थोड़ा और बढ़ा लेते हैं, इतना कर लेते हैं और इसे ऊपर कर लेते हैं। ठीक है। अब जो है आगे का काम करते हैं। एक के बाद जो है देखें ये चीज़ बन गई, लेआउट पर भी हमने रख लिया इसे। अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने जो नेविगेशन के लिंक्स होते हैं ना उसे बनाते हैं। तो नेविगेशन के लिंक को बनाने के लिए हम दोबारा से टेक्स्ट को ही सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, टेक्स्ट को सेलेक्ट मैंने किया है, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ होम। और होम को मैं पहले मैं अपने पेज को थोड़ा सा जूम करता हूँ और स्केल को सेलेक्ट करूँगा यहाँ से आके, ताकि मैं इसे छोटा कर पाऊँ। तो मैं इसे छोटा करूँगा और प्रीव्यू में इससे मैं देखता हूँ कि ये प्रीव्यू में किस तरह मुझे जो है ना वो नजर आते हैं। ठीक है, सही है होम। अब मुझे बस इससे क्या करना है, मतलब मैंने साइज को देखा है अभी कि इसका जो साइज है वो बहुत ज्यादा बड़ा या छोटा तो नहीं कर लिया। अब मुझे जाहिर है इसको सेलेक्ट करना है, लेकिन सेलेक्ट किया हुआ था स्केल के टूल को। तो स्केल के टूल को आपने सेलेक्ट किया हुआ है, आप यहाँ से आके मूव के टूल को सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये जो टूल स्वाइप करना है ना, कभी स्केल कभी मूव, कभी स्केल कभी मूव, तो इसकी शॉर्ट की आपके पास है वी और के के नाम से। तो आपको आदत हो जाएगी। अभी तो हम इस तरह सेलेक्ट कर रहे हैं, लेकिन बाद में हम इस तरह सेलेक्ट नहीं करेंगे, हम बस अपने कंटेंट को सेलेक्ट करके के या फिर वी के बटन को प्रेस करेंगे। जैसे मैंने अभी देखे होम को सेलेक्ट किया, अब मैं वी के बटन को सेलेक्ट करूँगा तो ये मैं मूव पर आ गया। तो अब मैं इसको मूव कराऊँगा। अच्छा, अब मैं इसे मूव तो करा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर मुझे लाइनें मिलती हैं जो कि अलाइनमेंट बताती है। तो मैं फैशन के बॉटम से इसको अलाइन करके अपने लेआउट के कॉर्नर से भी अलाइन कर दे रहा हूँ। ठीक है, अब मैंने ये बना लिया होम, और होम के बाद अब इसकी मुझे निकालनी है कॉपी। अब मैं कॉपी निकाल के अबाउट और सारी चीजें बनाऊँगा। तो कॉपी किस तरह निकालें, देखें, होम को सेलेक्ट किया, ऑल्ट के बटन को दबाया, ऑल्ट के बटन को दबा के रखा, और आपको यहाँ नजर आ रहा है एक छोटा सा एरो और बना हुआ आ रहा होगा। देखिए मैं ऑल्ट के बटन को छोड़ूँगा ना तो वो एरो खत्म हो जाएगा, दबाऊँगा तो वो एरो आ रहा है। ये बताता है कि जैसे ही मैं इसको पकड़ के खींचूँगा, मतलब दूसरी तरफ खींचूँगा, ऑल्ट के बटन को मैंने दबाया हुआ है, तो वो इसकी डुप्लीकेट कॉपी निकाल देगा। ठीक हो गया। अब दोबारा से इसको भी सेलेक्ट करके जब मैं खींचूँगा तो वो डुप्लीकेट कॉपी निकाल देगा। तीसरे टाइम पर मैं जैसे इसको दूर कर रहा हूँ ना, तो देखें, अब इस इससे टेंशन मत लीजिएगा, एक ऊपर चले गया एक नीचे चले गया, अलाइनमेंट आउट हो गई, अभी उससे आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, बल्कि मैं नीचे ही कर लेता हूँ इसे, थोड़ा आउट कर देता हूँ इसे। ठीक है, बराबर नहीं है ये, एक ही लाइन में नहीं है, आउट है। तो कर लेते हैं, इसको नीचे रख लेते हैं। मुझे चार चाहिए तो एक और बना लेते हैं, एक मैं इससे ऊपर बना लेता हूँ। ठीक है, आगे पीछे हो गए ये सारे ना, तो अभी कोई मसले की बात नहीं है। चार कॉपीज निकालनी है अभी। ऑल्ट के बटन को दबा के उसको क्लिक करके खींचा है तो दूसरी उसकी कॉपी निकल के आ गई। होम तो होम ही रहेगा। होम के बाद जो है मैं यहाँ पर शॉप लिख लेता हूँ, और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फीचर, और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कॉन्टैक्ट। इस तरह तो ये मैंने अपने लिंक्स बना लिए। अब जो है इनको एक लाइन में किस तरह लेकर आऊँ वो मैं देखता हूँ। तो देखें, यहाँ पर मैं इन सबको पहले तो मैं चेक करूँगा कि क्या मैं मूव वाले टूल में हूँ। ठीक है, मूव वाले टूल में आया, इन सबको सेलेक्ट किया माउस से, और माउस से सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर पोजीशन का यहाँ पर नजर आ रहा होगा एक टैब। देखें राइट साइड पर पोजीशन का एक टैब नजर आ रहा होगा। इस पोजीशन के टैब को आपको यूज करना है अलाइनमेंट के ऊपर। पोजीशन के टैब को अलाइनमेंट के ऊपर आपको यूज करना है। अभी मैंने कुछ क्लिक नहीं किया, अभी मैं करूँगा। तो मैं सबसे पहले इसको अलाइन वर्टिकल सेंटर करूँगा। जैसे ही मैं अलाइन वर्टिकल सेंटर करूँगा तो क्या होगा देखते हैं। तो ये सब एक लाइन में आ जाएँगे। ये सब क्या होगा, एक लाइन में बिल्कुल तरीके से आके सेट हो जाएँगे। ठीक है, उसके बाद दोबारा से सेलेक्ट करके मैं और क्या क्या कर सकता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पर तीन डॉट हैं। अगर आप यहाँ पर देखें तो इस जगह पर तीन डॉट हैं। इस तीन डॉट को आप जब क्लिक करते हैं तो आपके पास तीन ऑप्शन और मिल जाएँगे। Tidy up, distribute vertical spacing और डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग। ठीक है, तो ये जो टाइडी अप है ना, ये क्या करता है, ये इस चीज का ध्यान रखता है। देखें, एक को मैं बहुत करीब, और एक को मैं इसके करीब कर देता हूँ। ठीक है, अब मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मैं पोजीशन वाले टैब में अलाइनमेंट के तीन डॉट के अंदर जाके इसे टाइडी अप कर देता हूँ। टाइडी अप को मैं क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे इक्वल डिवाइड कर दिया इसने। क्या कर दिया? इक्वल डिवाइड कर दिया, मतलब होम से शॉप का जो स्पेस है वो शॉप से फीचर का स्पेस भी वही है और फीचर से कॉन्टैक्ट का स्पेस भी वही है, लेकिन कॉन्टैक्ट थोड़ा सा नीचे आया हुआ है। तो अभी हमने सीखा कि जब मैं इसको वर्टिकल अलाइन कर दूँगा, अलाइन वर्टिकल सेंटर के ब- इसको क्लिक करूँगा टूल को, तो ये इसकी भी अलाइनमेंट कर देगा। तो मैंने ये तो बना लिया। ठीक है, अब इससे देखते हैं कि क्या बनाया है, कैसा दिखता है ये। हम्म, थोड़ा नीचे है लेकिन इसे हमें थोड़ा ऊपर करना है, लेकिन इसकी स्पेसिंग मुझे ठीक लग रही है। इसकी स्पेसिंग मुझे ठीक लग रही है, फैशन से थोड़ा नीचे आया हुआ है ये। तो क्या करते हैं, स्क्रीन को छोटा करते हैं और सेलेक्ट करते हैं। याद ध्यान रखिएगा कि आपने यहाँ पर मूव सेलेक्ट किया हो, स्केल ना हो। ठीक है, तो इसे सेलेक्ट करेंगे, दूर से जाकर माउस को खींचेंगे ताकि ये सब आ जाए। उसके बाद इसे ऊपर करते हैं माउस से पकड़ के, तो फैशन के अलाइनमेंट में देखें ये मुझे खुद बता रहे हैं कि यहाँ से फैशन के अलाइनमेंट में ये मैं छोड़ दूँगा यहाँ तक। तो अब देखूँगा तो ये फैशन से अलाइन हो चुका है। देखें, ये देखें फैशन से अलाइन हो चुका है, यहाँ तक क्लियर है। लेआउट मेरी कितनी हेल्प कर रहे हैं आप ये देख रहे हैं कि मैंने लेआउट पर रखा होम के कॉर्नर को, उसके बाद फिर मैंने बनाया, बनाने के बाद सेलेक्ट करके ऐसे करके सेलेक्ट करने के बाद पोजीशन पर गया। यहाँ से अभी हमने दो टूल देखे हैं, एक तो ये वर्टिकल अलाइन और ये तीन डॉट के अंदर टाइडी अप। टाइडी अप अभी बंद पड़ा हुआ है, क्यों? क्योंकि ये टाइडी अप हुआ हुआ है ना, इक्वल डिवाइड हुआ हुआ है। जैसे ही मैं इसको इसके बीच की स्पेसिंग सारी किसी एक की भी खराब कर दूँगा तो टाइडी अप दोबारा से ऑन हो जाएगा, और उससे जब मैं क्लिक करूँगा तो वो फिर दोबारा से मुझे सेट करके दे देगा। ठीक है, तो ये दो चीजें अभी हमने देखी। अब हम एक काम करते हैं, पेज को अ, इस साइड पर आते हैं पेज के, और यहाँ पर आने के बाद मैं एक बटन बनाता हूँ। ठीक है, तो बटन बनाने का तरीका ये होगा कि मैं लूँगा एक फ्रेम। ठीक है, मैं क्या लूँगा, एक फ्रेम लूँगा। तो फ्रेम कैसे लूँगा आपको पता है, यहाँ नीचे पैनल से जैसे लिया था पहले फ्रेम, तो अभी भी वैसे ही लेंगे। यहाँ से क्लिक करेंगे फ्रेम को, और अगर आपके पास ये पैनल ही नहीं आ रहा है तो आप एफ के बटन को क्लिक करेंगे। ठीक है, तो मैं इसको क्लिक करता हूँ और कहीं भी आके, जैसे मुझे यहाँ कहीं पर एक बटन बनाना है, तो मैं इसको यहाँ पर आकर माउस से क्लिक कर दूँगा। अब देखें माउस से मैंने क्लिक किया तो क्या हुआ, उसने एक मुझे रैंडम साइज का हंड्रेड बाय हंड्रेड एक फ्रेम बना कर दे दिया। अब ये जो फ्रेम है ना, इस फ्रेम को अभी मैं हंड्रेड बाय हंड्रेड पर ही छोड़ता हूँ, सेट तो मेरे हाथ में है ना, मैं कर लूँगा। देखें तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक काम ये करता हूँ कि इधर आता हूँ, यहाँ से स्केल पर जाता हूँ।
तो इस स्केल से मैं इसे बड़ा छोटा कर सकता हूँ, बिल्कुल सही है, ज़बरदस्त। और वापस मूव पर आता हूँ। मूव से जब मैं इसे मूव करवाऊंगा तो ये इस तरह मैं इसे बढ़ा सकता हूँ और कम कर सकता हूँ, ठीक है। तो कुछ शक्ल दे देता हूँ ऐसे कि बटन इस तरह कुछ होगा। तो बटन की जो यहाँ पर एक शक्ल हो सकती है वो इस तरह ही होगी। इसे मैंने इसके अंदर अगर आप माउस को लेकर जाएं और क्लिक करें तो आप इसे पकड़ के कहीं भी मूव करवा सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसे नीचे ऊपर कहीं भी यहाँ पर लाकर छोड़ूंगा तो वो इस तरफ आ जाएगा। इसे पकड़ के नीचे लेकर जाऊंगा वो इधर आ जाएगा। समझ आ रही है बात? तो मैं इसको यहाँ पर ऊपर यहाँ पर सेट कर देता हूँ। अभी एक नॉर्मल सा जो बटन है ना, तो उस बटन की विड्थ मेरे ख्याल से शायद मैं सिक्सटी उसकी हाइट रखकर और वन फोर्टी विड्थ रख दूं तो कैसा रहेगा? ये इतना बड़ा है, देखते हैं प्रीव्यू में हमें सही पता चलेगा। अभी तो फिलहाल अ, मैंने सिक्सटी बाय वन फोर्टी का एक साइज जो था वो इसे दे दिया। ये एक फ्रेम है, एक तो ये फ्रेम है, दूसरी बात ये ट्रांसपेरेंट है। ठीक है, तो आप अगर कहीं और माउस को क्लिक कर दें तो वो गायब हो जाएगा। समझ आ रही है बात? और वापस अगर माउस को लेकर जाएं तो वो बताएगा कि मैं यहाँ पर हूँ। तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो पकड़ा जाएगा फिर से। समझ आ रही है बात? तो अब सबसे पहले क्या करें, याद है हम एक डिव बनाते थे, तो वो जब डिव बनाते थे तो डिव गायब ही होता था। तो डिव को देखने के लिए या तो बैकग्राउंड कलर करते थे या फिर हम उसको बॉर्डर दे देते थे, है ना। तो इससे मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद मैं दोनों ऑप्शन है, या तो मैं बैकग्राउंड कलर दूं या इसको बॉर्डर दे दूं। तो पहले बैकग्राउंड कलर देखते हैं कि कलर किस तरह देते हैं। कलर किस तरह देते हैं वो देखते हैं। इसको सेलेक्ट कर लिया मैंने, क्लिक करके सेलेक्ट कर लिया। राइट साइड पर आता हूँ, यहाँ पर नीचे आया तो इधर यहाँ पर आप देखेंगे ना तो एक फिल का ऑप्शन है आपके पास, F I double L fill. इसको आप यहाँ पर आकर फिल के ऊपर कहीं भी क्लिक कर दें। आपने जैसे ही क्लिक किया तो क्या हुआ, आपके पास एक कलर, एक उसकी ओपेसिटी, कलर को हाइड करना, शो करना, ये इसके ये तमाम चीजें आ गई। तो बाकी चीजों को ना देखते हुए मैं सिर्फ अगर कलर के इस वाले बॉक्स को क्लिक करूं तो क्या होगा, मुझे ये खोल कर दे देता है मेरा कलर पैलेट। अब ये तो हमें यूज करना आता ही है कि कहीं भी इसको यहाँ से कलर को सेलेक्ट कर लेंगे तो वो वहां चले जाता है, ये तो हमें पता ही है। और मैं चाहता हूँ कि इसका जो कलर है ना वो मैं ट्रांसपेरेंट ही रखूं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप कलर अपनी चीज़ों को करें तो फिल में इस तरीके से आप कलर करते हैं। ठीक है, तो आप इसे बंद कर देंगे अगर, और कहीं पर क्लिक करेंगे तो देखें अब इसके अंदर कलर आ गया। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं ये कलर मुझे नहीं चाहिए तो आप इसको एक दफ़ा क्लिक करें, फिल को ढूंढें दोबारा से, ये रहा फिल। फिल के साथ ये माइनस का निशान है ना, जब आप इसको माइनस के निशान को क्लिक करेंगे तो ये रिमूव कर देगा, मतलब कलर को डिलीट कर देगा। और आ, आई के निशान को जब आप क्लिक करेंगे तो ये इस कलर को डिलीट नहीं करेगा, ये कलर को हाइड कर देगा। आप ये मत समझिएगा कि वो कलर डिलीट हो गया, वो कलर हाइड हुआ है, छुप गया है वो। शो कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं, शो कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं। और डिलीट करना हो तो माइनस के निशान को जाकर क्लिक करेंगे तो वो रिमूव करेगा, मतलब डिलीट कर देगा कलर को। तो कलर अभी चला गया। ठीक है, तो बैकग्राउंड कलर इस तरह हम फिल की मदद से दे सकते हैं। खैर, तो दोबारा से इधर आके मैं क्लिक करता हूँ इसके ऊपर और मुझे देना है बॉर्डर। बॉर्डर किस तरह दूँगा तो नीचे आते हैं, देखें फिल है ना, फिल को तो अभी मैंने लगा के और डिलीट भी किया आपके सामने। अब इस स्ट्रोक पर आते हैं। ये जो स्ट्रोक है ना, ये स्ट्रोक जो है वो इसके बॉर्डर को बनाएगा। स्ट्रोक मतलब जो आपके आउटर फ्रेम है, उस आउटर फ्रेम के ऊपर अगर आपको कोई बॉर्डर वॉर्डर बनाना है तो उसके लिए स्ट्रोक है। तो स्ट्रोक के ऊपर आप क्लिक करें तो ये कुछ चीजें खुलकर आपको मिल जाएँगी। इसमें पोजीशन है, जैसे कि देखें आपकी जो आउटर है ना, ये जो छोटा सा फ्रेम है बटन का, ये जो इसका आउटर है, तो आप अगर चाहते हैं कि इसके ऊपर स्ट्रोक लगे तो वो आपसे पूछ रहा है कि वो स्ट्रोक कितने पिक्सल की होनी चाहिए। आप इसको बता दें कि मुझे चाहिए थ्री पिक्सल, तो थ्री पिक्सल की स्ट्रोक कर देगा ये। फिर आप ये से ये पूछ रहे हैं कि जो आउटर वाली लाइन है आपकी, जो आउटर है उसके अंदर की तरफ, उसके बाहर की तरफ, आउटसाइड, या उसी लाइन के ऊपर सेंटर में, कहाँ पर स्ट्रोक चाहिए। नॉर्मली इनसाइड ही कर सकते हैं हम, अ, आपको जैसे भी चाहिए आप कर सकते हैं वैसे। तो इनसाइड करने से फायदा बस ये है कि जो मैंने साइज रखा है वो साइज बटन का उतना ही रहेगा, बाकी स्ट्रोक अंदर की तरफ रहे तो मेरा जो बटन है ना उसके साइज खराब नहीं होंगे, मतलब वो स्ट्रोक बाहर की तरफ नहीं निकलेगा। अगर मैंने 140 बोला है इसकी विड्थ, तो वो 140 तक ही बट इसकी विड्थ रहेगी, स्ट्रोक की वजह से उसकी विड्थ बढ़ेगी नहीं। तो इनसाइड ही बेहतर है। तो मैंने तीन पिक्सल बता दिया, मैंने ये बता दिया कि इन साइड की तरफ होना चाहिए। यहाँ से मैं कलर सेलेक्ट कर सकता हूँ, वही वही वाला कि मैं पैलेट को सेलेक्ट कर लूँ। पैलेट को सेलेक्ट करके यहाँ से अभी मैं क्लिक नहीं कर रहा हूँ वरना वो उसके कलर को कर देगा उस तरह जिस तरह आप चाहें। तो इसके पैलेट को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, इसे बंद कर सकते हैं तो वो कलर हो जाएगा। आप कलर हटाना चाहें तो रिमूव कर लें, लगाना चाहें तो दोबारा से आप शो हाइड कर सकते हैं, कलर को रिमूव कर सकते हैं, इस तरह कर सकते हैं आप।
तो ये थ्री पिक्सल ज्यादा है, इससे मैं टू पिक्सल करूँगा और मैं इसे अभी बॉर्डर देकर रख देता हूँ। ठीक है, ये मेरा बना एक बटन। अब थोड़ा जूम करता हूँ मैं यहाँ पर, इसके अंदर मुझे टेक्स्ट लिखना है एक, तो मैं टेक्स्ट लिखना चाहता हूँ। जाहिर है मैं टेक्स्ट को सेलेक्ट करूँगा, नीचे है टेक्स्ट। टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, क्लिक किया इसके अंदर, और अंदर क्लिक करने से क्या हुआ, अ, लगता है मैंने कहीं और क्लिक कर दिया, दोबारा से लेता हूँ मैं। देखें, अ, इसको सेलेक्ट किया आपने, सेलेक्ट करने के बाद टेक्स्ट लिया आपने और टेक्स्ट से फिर इसके अंदर क्लिक कर दिया। तो ये जो आपने किया ना, इससे पता है क्या हुआ है, इससे मैं आपको पहले कुछ लिख देता हूँ यहाँ पर। देखें, इससे ये हुआ है कि जो ये आपका टेक्स्ट है, अगर मैं इस टेक्स्ट को ऐसे आपको दिखाऊं तो ये टेक्स्ट जो है ना वो इस फ्रेम के अंदर है। ये वाला जो बटन का फ्रेम है वो इसके अंदर है। ये मुझे पता कैसे चल रहा है अंदर है, इसलिए पता चल रहा है कि लेफ्ट साइड पर देखें, यहाँ पर जो ये फ्रेम वन है ना, अगर आपको ढूँढने में परेशानी हो रही है कि कौन सा फ्रेम कैसा फ्रेम, तो इस फ्रेम के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये फ्रेम हाईलाइट हो जाएगा यहाँ पर। ये जो फ्रेम वन है इसके अंदर ये है टेक्स्ट ए एस जी जो मैंने लिखा है। और अगर आप देखना चाहते हैं कि ये इसके अंदर है कि नहीं है, तो आप यहाँ पर इसके छोटे वाले एरो को ऐसे बंद कर दें तो वो ए एस जी को छुपा लेगा, मतलब उसके अंदर ही है। और शो करेगा फिर हाइड कर लेगा, मतलब वो उसके अंदर ही है, फ्रेम के अंदर है। ठीक है, मुझे अंदर ही रखना था। तो खैर ए एस जी पर आते हैं दोबारा। अच्छा, अब ए एस जी को कैसे पकड़ें, क्योंकि मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो वो फ्रेम सेलेक्ट होता है। तो डबल क्लिक करना है, ए एस जी के ऊपर आए, डबल क्लिक किया, इसने इसको पकड़ लिया। फिर अभी लिख, अभी मैं लिख नहीं सकता, दोबारा से डबल क्लिक करूँगा तो ये मुझे लिखने वाला ऑप्शन दे देगा। चार दफा क्लिक किया मैंने। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लॉग इन। ठीक हो गया, मैंने लॉग इन लिख दिया। अब शायद आपको शायद आपको ये चीज़ समझ में आए कि ये वाकई में इस फ्रे, इस फ्रेम के अंदर ही है। लॉ, ये जो लॉगिन मैंने लिखा है वो इस फ्रेम के अंदर है, तभी वो छुप गया, तभी वो छुप गया। तो खैर, आप लॉगिन को यहाँ से आए, लॉगिन को आप ऐसे नहीं पकड़ सकते डायरेक्ट, वो ना पहले पहली बारी में तो फ्रेम को पकड़ता है। आप लॉगिन के ऊपर आए, डबल क्लिक करें, अब उसने लॉगिन को पकड़ा। अब आप लॉगिन को आके सेट कर लें। आपके पास देखें दो ऑप्शन है, या तो ये जो रेड लाइनें आ रही है ना, ये एक्यूरेट सेंटर बताते हैं कि ऊपर नीचे से सेंटर इधर आता है और यहाँ लेफ्ट राइट से सेंटर इधर आएगा, या तो आप इससे कर लें, कोई मसला नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा इसको तवज्जो से समझिएगा, मैं और जूम कर देता हूँ।
देखें, अलाइनमेंट का बड़ा रोना है इसके अंदर ना, तो अलाइनमेंट को मैं आपको समझाता हूँ। देखें, लॉगिन को दोबारा से साइड में कर देते हैं। अभी लेट सपोज ये एक फ्रेम है और ये फ्रेम जो है इसके सेंटर में चाहिए आपको ये। तो सेंटर में करने के लिए आप लॉगिन को पकड़ के इसको सेंटर में कर सकते हैं। ये आपको बताता है कि ऊपर नीचे से सेंटर यहाँ से और दाएँ बाएँ से सेंटर इधर से, तो ये आपका एग्जैक्ट सेंटर है। ठीक हो गया। अब दूसरा तरीका क्या है कि लॉगिन को वापस इधर कर देते हैं। दूसरा तरीका ये कि आप लॉगिन को क्लिक करें और क्लिक करने के बाद पोजीशन के अलाइनमेंट को भी आप ट्राई कर सकते हैं। पोजीशन का जो अलाइनमेंट है उसमें हमने ये वाली चीज़ देखी थी ना, तो देखते हैं ये यहाँ पर यूजफुल है कि नहीं है। बिल्कुल है, मतलब देखें, पोजीशन का जो अलाइनमेंट वाला ये टैब है, इसके अंदर ये ये बटन आपको नजर आ रहे हैं ना, वर्टिकल अलाइन कर लें, हॉरिजॉन्टल अलाइन कर लें, साइड से बराबर कर दें, राइट साइड से बराबर कर दें। याद रखिएगा कि जब भी आप इसको जब भी आप इसको क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं, तो ये अपने से बाहर वाले फ्रेम के हिसाब से सेट होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखनी है ये चीज। ये क्या करता है, अपने से बाहर वाले के हिसाब से इसको ये क्या कर लेता है, सेट कर लेता है। तो लॉगिन को डबल क्लिक करके मैं दोबारा से पकड़ता हूँ और अलाइनमेंट से अगर मैं इसको बोलूँ वर्टिकल सेंटर तो ये ऊपर से हो गया। इसको मैं बोलूँ यहाँ से हॉरिज अलाइनमेंट हॉरिजॉन्टल सेंटर, तो ये बिल्कुल एग्जैक्ट सेंटर में आ गया। ये दूसरा तरीका है कि पोजीशन से आप इसको पकड़ के सेंटर कर लें। लॉगिन को पकड़ा, पोजीशन अलाइनमेंट करके सेंटर किया, तो वो अपने से बाहर वाले फ्रेम के बीच में आ गया, सेंटर में। अब तीसरा तरीका क्या है, दोबारा से इसको साइड में कर देते हैं। तीसरा तरीका जो है वो हम फ्रेम से बात करेंगे। अब हम किससे बात करेंगे, फ्रेम से बात करेंगे। तो फ्रेम को क्लिक करेंगे और फ्रेम को क्लिक करने के बाद आप आएँगे लेआउट में। यहाँ पर देखें लेआउट लिखा नजर आ रहा है, लेआउट आप ढूंढ सकते हैं ना, पोजीशन है, पोजीशन के नीचे लेआउट है। लेआउट के बाद जब आप आते हैं तो यहाँ पर दूसरा आइकन देखें, लास्ट वाला कॉर्नर वाला, वो कहता है यूज ऑटो लेआउट। लेआउट के अंदर लास्ट में जो ये आइकन है उसको जब आप माउस रखते हैं उसके ऊपर तो वो आपको बताता है यूज ऑटो लेआउट। इस ऑटो लेआउट को जब आप क्लिक करेंगे तो वो क्या कर देगा, देखें पहले लेआउट यहाँ पर लिखा आ रहा था, अब ऑटो लेआउट लिखा आ रहा है। मतलब अब आप नॉर्मल लेआउट में नहीं है, अब आप ऑटो लेआउट पर चले गए। वो ऑटोमेटिक फ्रेम भी छोटा हो गया, जितना बड़ा आपका कंटेंट था ना उतना बड़ा फ्रेम हो गया, फ्रेम अपने साइज को भी भूल गया।
फ्रे, फ्रेम क्या हो गया, अपने साइज को भूल गया और अपने कंटेंट के हिसाब से फिट हो गया वो बिल्कुल। और कंटेंट जाहिर है वो कंटेंट के इर्द गिर्द आ गया तो खुद ही सेंटर में हो गया कंटेंट भी। लेकिन मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। ये जो ऑटो लेआउट है ना, ये आपके बहुत काम आएगा वैसे भी, और सर में दर्द भी करता ही है। तो ये जो ऑटो लेआउट है ना, इस ऑटो लेआउट में बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि विड्थ, हाइट। ये फ्रेम की, हमने फ्रेम को सेलेक्ट करके ऑटो लेआउट किया है, तो विड्थ और हाइट किसकी सेट होगी, फ्रेम की सेट होगी। विड्थ अगर मैं इसको 140 करूँ तो क्या होगा, क्या सेट हुआ, फ्रेम सेट हुआ। हाइट अगर मैं 60 करूँगा तो क्या चीज सेट होगी, फ्रेम सेट होगी। अब आप ये देख रहे हैं कि ये बहुत जबरदस्त हो गया। मैं हाइट को कम करूँ बढ़ाऊं, लॉगिन तो सेंटर में ही रहने वाले हैं क्योंकि ऑटो लेआउट किया है। लेकिन वो सेंटर में क्यों है, वो भी उसकी भी वजह देखें। ये विड्थ और हाइट के नीचे यहाँ पर देखें अलाइनमेंट लिखा हुआ है छोटा सा। इस अलाइनमेंट के सेंटर में आपने अलाइन सेंटर यहाँ पर लिया हुआ है। अगर आप इसको बोल दें कि मुझे चाहिए अलाइन राइट, तो देखें वो राइट पर चले जाएगा। अलाइन टॉप लेफ्ट, वो टॉप लेफ्ट पर चले जाएगा। इसको थोड़ा और बड़ा कर दो, ऐसे शायद ज्यादा बेहतर समझ आएगा ना। इसको मैं कहूँगा बीच में, फिर कहूँगा नीचे की तरफ, मैं कहूँगा यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, इस तरफ। तो सेंटर में करूँगा तो क्या होगा, ये एग्जैक्ट सेंटर में आ जाएगा। समझ आ रही है बात? तो इस तरीके से आप ऑटो लेआउट आपके आपकी हेल्प कर सकता है। ठीक है, तो देखें, अब ये मेरा फ्रेम तो खराब कर दिया मैंने, अब मैं क्या करूँ। नॉर्मली जब आप बटन बनाएँगे तो आप भी बटन इस तरीके से तो नहीं बनाएँगे ना। देखें, मीटिंग खत्म होने वाली है, वापस आए फिर मैं आपको बताता हूँ। जी देखें, तो ये जो लॉगिन है, अब जाहिर सी बात है ना कि ये, तो इसका साइज बड़ा हो गया, इसका साइज बड़ा हो गया और बटन का जो साइज था वो मुझे इस तरह तो नहीं चाहिए था। तो अब मैं क्या करूँ, नॉर्मली जब आप बटन बनाते हैं ना तो आप बटन इस तरह नहीं बनाते। आप पहले फ्रेम लेते हैं, टेक्स्ट लिखते हैं। अब उसके बाद का प्रोसेस ये है कि आप अपने पैडिंग से अपने पैडिंग से बटन के साइज को कंट्रोल कर लेते हैं। Normally H T M L C S S में भी तो ऐसे ही करते हैं, बटन में पैडिंग देते हैं तो बटन के साइज को कंट्रोल कर लेते हैं ना। तो आपको यही करना है, इसके फ्रेम को क्लिक करें। ठीक है, और फ्रेम को क्लिक करने के बाद अब हमें करना क्या है, ऑटो लेआउट अभी हमने देखा ना, तो फ्रेम से बात करते हैं। जब ऑटो लेआउट की बात होती है तो फ्रेम से बात करते हैं हम। तो ऑटो लेआउट में मैं आ गया। आपका जाहिर नहीं आ रहा होगा ऑटो लेआउट, आपका सिर्फ लेआउट लिखा आ रहा होगा। तो ये कॉर्नर वाले कोई आइकन को जब आप क्लिक करेंगे तो ऑटो लेआउट आ जाएगा आपका भी। तो ऑटो लेआउट में देखिए मैंने सेंटर पे रखा हुआ है। अब ये जो इसको मैं बड़ा करूँ, इससे मैं छोटा करूँ, लॉगिन सेंटर में ही रहने वाला है। ठीक हो गया। अब ऑटो लेआउट में देखें ये जो आइकन है, ये रिसाइज टू फिट का आइकन है।
रीसाइज टू फिट जो है ना वो क्या करता है, वो इसको रिसाइज कर देता है। देखें जब मैं इसको क्लिक करूँगा तो वो इसको, जितना बड़ा आपका कंटेंट है फ्रेम का साइज भी उतना ही बड़ा कर देगा। यही हमें करना था। अब हम पैडिंग से कंट्रोल करेंगे बटन को। तो रिसाइज टू फिट हो गया। अब यहाँ पर देखें पैडिंग लिखा भी है यहाँ पर नीचे की तरफ। एक पैडिंग है आपका हॉरिजॉन्टल पैडिंग और एक है आपका वर्टिकल पैडिंग। तो हॉरिजॉन्टल मतलब लेफ्ट राइट। लेफ्ट राइट में मैं दे देता हूँ ट्वेंटी पिक्सल, देखते हैं। ठीक है, और ऊपर नीचे मैं टेन या एट पिक्सल देता हूँ। परफेक्ट लॉगिन बटन बना है, बिल्कुल सही बना है। अब मैं ये चाहता हूँ कि पैडिंग से मेरा बटन बन गया ना, मतलब देखें क्या किया, फ्रेम बनाया, उसके अंदर लिखा, लिखने के बाद फ्रेम को सेलेक्ट किया, ऑटो लेआउट पर पहुँचा, यहाँ से राइट क्लिक करके और फिट फ्रेम साइज करके, ऑटो लेआउट जाहिर सेंटर में होना चाहिए ताकि आपका कंटेंट सेंटर में रहे। पैडिंग दे दी, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल पैडिंग दे दी, बस खत्म हो गया, यहाँ पर ये बन गया। अब क्या करना है, अब मुझे इसके ना कॉर्नर रेडियस देने हैं। तो कॉर्नर रेडियस कैसे दूँगा, फ्रेम में देने हैं ना, मतलब ये फ्रेम है उसके अंदर हमें कॉर्नर के रेडियस देने हैं। तो फ्रेम को सेलेक्ट करें और आप आ जाएँ यहाँ पर अपेयरेंस में। अपेयरेंस के अंदर यहाँ पर कॉर्नर रेडियस लिखा हुआ है, आप इसके कॉर्नर के रेडियस को दे सकते हैं। जैसे मैं क्लिक करूँगा तो मैं इससे कहूँगा कि भाई मैं टेन पिक्सल देना चाहता हूँ, तो वो देखें टेन पिक्सल लग जाएगा उस पर। आप पता है इसको इंडिविजुअल कॉर्नर रेडियस भी दे सकते हैं। अपेयरेंस को ढूंढें दोबारा से, अपेयरेंस में कॉर्नर रेडियस के साथ जो ये ऐसे करके एक अ, वो बनी हुई है ना, इंडिपेंडेंट कॉर्नर वाली खिड़की जो बनी हुई है, देखें इस आइकन को आप क्लिक करें, ये आपको चार अलग अलग कॉर्नर्स दे देता है। Top left, bottom left, top right, bottom right. दो एक जैसे कर लें, दो एक जैसे कर लें, ये इससे भी डिजाइन बन सकता है आपका कोई। अलग अलग इंडिविजुअल भी कंट्रोल कर सकते हैं, वरना चारों को एक साथ करना चाहते हैं तो चारों को एक साथ भी कर सकते हैं। मैं ऐसे वैसे सिक्स दे देता हूँ। ठीक है, तो ये मेरा लॉगिन बटन बन गया। अब तीन तरीके मैंने आपको बताए। एक मैंने बताया कि आप अपने उसके जरिए आप कर लें, लाइन के जरिए आप कर लें, जो रेड लाइनें आ रही थी। दूसरा मैंने आपको बताया कि आप पोजीशन के अलाइनमेंट के जरिए कर लें। पोजीशन वाला जो टैब यहाँ पर ऊपर खुला था उसमें अलाइनमेंट के जरिए भी आप कर सकते हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल अलाइन। लेकिन वो जो पोजीशन अलाइनमेंट है वो आप फ्रेम को सेलेक्ट करके नहीं करते, वो आप करते हैं अपने कंटेंट को सेलेक्ट करके, ताकि वो अपने बाहर वाले फ्रेम के सेंटर में आए। ये भी याद रखना है आपको।
और तीसरा तरीका भी मैंने लेआउट का बताया, ऑटो लेआउट। ऑटो लेआउट में आप फ्रेम से बात करते हैं, फ्रेम को कहते हैं कि अपने अंदर की चीजें सेंटर में कर लो, पैडिंग ले लो, इस तरह आप इससे तीसरे ये तरीका है इसको सेंटर करने का। खैर बटन बन गया। अब बटन को क्या करना है, हमें बटन को सेलेक्ट करना है, बटन को खींच कर ऊपर लेकर आना है और थोड़ा और ऊपर जहाँ से नीचे से ये देखें इसके बराबर हो गया। अब जो है मु- मैं बटन को, लॉगिन के बटन को कॉर्नर पर ही रहने देना चाहिए। और इस चीज़ का मैं खास ख्याल रखूँगा कि पहला वाला जो लेआउट का कॉलन है, ये जो इसको मैंने इग्नोर किया है यहाँ लेफ्ट साइड पर, तो राइट साइड पर भी मैं इग्नोर करूँगा ताकि मेरा कंटेंट सेंटर में रहे। और इस चीज़ का खास ख्याल रखूँगा मैं कि मेरा जो बटन है वो इस वाइट के ऊपर भी नहीं है यहाँ पर, मेरा कंटेंट यहाँ पर ही होना चाहिए इस लेआउट के हिसाब से। अगर मुझे यहाँ पर रखना है तो मैं इस रेड वाली लाइन से मिला कर रख दूँगा ताकि अलाइनमेंट तो दोनों की सेम ही हो। अच्छा, अगर आप चाहते हैं कि जैसे कि मैं इसको थोड़ा आउट कर देता हूँ, अगर आप चाहते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के बराबर हों तो कॉन्टैक्ट को मैं सेलेक्ट करके शिफ्ट का बटन दबा कर, वैसे ज़्यादा आसान ये वाला था कि आप बटन को सेलेक्ट करके लाइनों को फॉलो करते हुए देखेंगे नीचे से बराबर हो गया, ये साइड से लेआउट के लाइन से बराबर हो गया, और आप इसको यहाँ पर रख दें। ये ज़्यादा आसान है। लेकिन एक तरीका और भी है कि आप किसी ऐसे को सेलेक्ट करें जो कि क्या हुआ हुआ है, अ, अपने जगह पर अलाइनमेंट में सही अ, रखा हुआ है। उसके बाद आप उसको सेलेक्ट कर लें जिसको आपको अलाइन करना है। फिर आप क्या कर लें, इसको पोजीशन में जाके वर्टिकल अलाइन कर लें तो वो दोनों अलाइनमेंट में एक जैसे हो जाएँगे। मुझे इस तरह तो नहीं करना था। बटन को क्लिक करके, कॉन्टैक्ट को क्लिक करके करेंगे तो वो फिर भी एक जैसे ही हो जाएँगे। तो ये एक तरीका है दो चीज़ों को पकड़ के सेलेक्ट करने का, और ये इसी तरीके को फॉलो करके हमने होम, शॉप, फीचर, कॉन्टैक्ट सबको बराबर किया है। लेकिन अभी यहाँ पर ये काम नहीं आ रहा, हम लाइनों से ही इसको बराबर कर लेते हैं। तो इसे मैं ऊपर कर रहा हूँ, नीचे से बराबर है, और यहाँ को नीचे से आउट हो गया, अब बराबर है, और साइड में यहाँ पर इसके बराबर कर दिया। ठीक है, और ये वाली लाइन प्रॉपर इग्नोर किया मैंने। ठीक है, अब इसे चेक करें प्रीव्यू में, प्रीव्यू मेरा यहाँ पर ओपन है। तो कुछ ये बनाया मैंने, home shop feature contact login ये बनाया है।
ठीक है, बराबर से दोनों साइडों से वो अपने हिसाब से सेट भी हुआ है। जी, तो ये बनाया है अभी तक। अब वापस आते हैं अपने पेज में, और पेज में वापस आने के बाद फिर हम इसे आगे कंटिन्यू करते हैं। तो अब यहाँ पर मैं चाहता हूँ मैं एक पिक्चर लगाऊँ, और वो पिक्चर मेरे पास है, लेकिन उसको मैं चाहता हूँ एक फ्रेम के अंदर रख दूँ। तो अ, यहाँ पर एक फ्रेम बना लेता हूँ। फ्रेम यहाँ पर बना लेता हूँ इस जगह पर और उसको रख दूँगा उसके अंदर। तो फ्रेम को सेलेक्ट करने के लिए वही पुराना तरीका, फ्रेम के ऊपर गए, क्लिक किया और अपने पेज पर आकर क्लिक कर दिया, फ्रेम बनाकर दे देगा। डिफॉल्ट साइज पे खींच के बड़ा कर लूँगा इसे मैं। अभी मुझे कोई कंफर्म नहीं है कि इसका साइज मैं क्या रखने वाला हूँ, तो अंदाजे से रख रहा हूँ मैं, ठीक है। और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि लेआउट का ख्याल रखना है बस मुझे, के बराबर रहे ये। तो 490 और 405, तो मैं इसे 500 बाय 400 कर लेता हूँ, मिलता जुलता जो इससे है ना, जैसे कि अ, यहाँ पर मैं फ्रेम को मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, लेआउट के अंदर विड्थ और हाइट तो मुझे मिल ही रही है, तो यहाँ से हाइट कर लेता हूँ मैं 500 और यहाँ से मैं विड्थ कर लेता हूँ 400। ठीक है। अब ये आ गया। दो- दोबारा से इसे मैं साइड में करके और यहाँ से इसकी अलाइनमेंट ऐसे यहाँ से सेट करूँगा, लेआउट से, ग्रिड से सॉरी। वो गायब हो जाएगा जाहिर है ना उसके अंदर तो, ना बैकग्राउंड कलर है ना बॉर्डर है, कुछ भी नहीं है, तो गायब होगा। आप कहीं और क्लिक कर देंगे तो। तो रिकॉर्ड तो मैं कर रहा हूँ जी। तो ये सेलेक्ट कर लिया। अभी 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 एक काम करते हैं, एक काम ये करते हैं कि इसको बैकग्राउंड कलर दे देते हैं, बाद में हटा देंगे बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर कैसे देते हैं, उसको सेलेक्ट किया, फिल को क्लिक किया, यहाँ से किसी भी एक कलर, ये कलर बिल्कुल ही अच्छा नहीं है, थोड़ा ये ऐसे रख लेता हूँ मैं ताकि हमें ना नजर तो आए। तो ये मेरा क्या है, एक फ्रेम है, इस फ्रेम को मैं देना चाहता हूँ रेडियस। तो कॉर्नर रेडियस अभी हमने सीखा है, इंडिविजुअल रेडियस भी हम दे सकते हैं। फ्रेम सेलेक्ट हुआ हुआ है, अपीयरेंस में आऊँगा, यहाँ से इंडिविजुअल रेडियस देता हूँ। टॉप वाले को मैं हंड्रेड या वन हंड्रेड ट्वेंटी ट्राई करता हूँ। वन हंड्रेड ट्वेंटी सही है, इसको भी कॉर्नर वाले को भी वन हंड्रेड ट्वेंटी देता हूँ, देखते हैं कैसा लग रहा है। तो ये इस तरह लग रहा है। और उसके बाद जो ये फोर्टी इससे देता हूँ, कम तो नहीं है, सही है, परफेक्ट है। यहाँ से भी फोर्टी दे देता हूँ। इससे मैं वैसे और कर सकता था, जैसे कि मैं अपेयरेंस में आके दोबारा, अपेयरेंस में आके दोबारा से ये खोलता हूँ, इससे फिफ्टी करके देखता हूँ। फिफ्टी और फिफ्टी, फिफ्टी नहीं है, सही नहीं लग रहा है मुझे, फिफ्टी फोर्टी सही है। तो दोबारा से क्लिक करूँगा, अपेयरेंस में आऊँगा, दोबारा से इस पर क्लिक करके इसे फोर्टी कर लूँगा।
ठीक है, एंटर कर दिया, वो सेट हो गया। ये मैंने एक फ्रेम बना लिया। अब इस फ्रेम के अंदर मैं क्या करूँगा, एक इमेज को लाकर रख दूँगा। ठीक है, तो इमेज चाहिए मुझे, इमेज कैसे लेकर आऊँ? इमेज देखें, मैंने इमेज अपने फोल्डर में एक रखी हुई है, जाहिर है आप इमेज जो है वो डाउनलोड करके आप उसको यूज़ कर लेंगे। तो फिलहाल मैं आपको ये बताता हूँ कि मैं यहाँ पर एक अ, लिखता हूँ, मेंस क्लोथिंग लिखता हूँ, यहाँ पर कोई ना कोई मॉडल मिल जाएगा मुझे जिसकी पीएनजी चाहिए मुझे। पीएनजी, पीएनजी इसलिए कि मैं बैकग्राउंड अगर मुझे वाइट मिलना है, जैसे कि देखें ये इमेज है, तो इस इमेज को मैं यूज कर सकता हूँ। अब इससे मैं क्लिक करता हूँ, चलेगा ये भी। इसको क्या करते हैं, ये अपने बैकग्राउंड के साथ ही आएगा मुझे पता है। तो सेव इमेज करें। सेव इमेज करके यहाँ पर एक नाम रख देते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं मैन रख देता हूँ, ठीक है, और सेव कर देते हैं। तो इमेज सेव हो गई। अब मैं यहाँ से एक वेबसाइट है उस पर जाता हूँ, वो है बीजी रिमूवर। बीजी रिमूव आप लिखेंगे तो आ जाएगा, सबसे पहला येलो आइकन आएगा, इससे आप क्लिक करें तो क्लिक करते ही ये वेबसाइट खुल जाएगी। और हमें जाना है अपने डाउनलोड में। डाउनलोड कहाँ किया था मैंने, यहाँ से पहुँच जाता हूँ मैं। देखें, फोल्डर को ओपन करता हूँ, ये आ गया मैं अपने फोल्डर में। फोल्डर को यहाँ से इस तरह साइड में करके अपने पिक्चर को उठा के यहाँ पर लाकर ड्रैग करके छोड़ दूँगा, तो वो बीजी रिमूवर जो है वो इससे खुद ही लोड कर लेगा। और जैसे ही मैं इसे डाउनलोड करूँगा तो वो मुझे एक ऐसी पिक्चर दे देगा जिसके अंदर बैकग्राउंड नहीं है। दोनों में दिखाता हूँ मैं आपको फर्क। मेरी सारी तस्वीरें ना इस क्लोथ इमेज वाले में ही जो है ना वो रखी है। देखें, इसके पास बैकग्राउंड है, इसके पास बैकग्राउंड नहीं है, ये विदाउट बैकग्राउंड वाली है और ये बैकग्राउंड वाली है। तो आप बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं बैकग्राउंड रिमूवर की वेबसाइट से, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम आ जाते हैं अपने इसमें वापस। अच्छा, अब यहाँ पर आ गए। अब यहाँ पर आने के बाद क्या करें, इमेज चाहिए। तो इमेज कैसे लेकर आए? यहाँ पर फ्रेम जहाँ से आपने सेलेक्ट किया था उसके साथ देखें रेक्टेंगल है। तो रेक्टेंगल के साथ भी छोटा सा एरो है ना, जो कि और भी चीजें आपको देता है, line, arrow, ellipse, polygon, star, image. तो यहाँ पर सबसे नीचे इमेज है, इस इमेज को क्लिक करें तो आपको मिलता है इमेज सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन। तो इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैं ओपन कर लेता हूँ। अब ये इमेज देखिए मेरे माउस पर है, जहाँ पर भी रखूँगा वहाँ पर वो क्या होगा, वहाँ पर वो हो जाएगा। तो मैं थोड़ा हटा कर, मतलब अपने फ्रेम से हटा कर क्लिक करूँगा। ठीक है, हटा कर मैंने क्लिक किया, अभी ये इमेज मेरे फ्रेम के अंदर नहीं है। अब मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ, यहाँ पर रखकर इसे सेट करता हूँ।
अच्छा ये देखें, सबसे गलत काम पता है मैं क्या कर रहा हूँ, कि इसका एस्पेक्ट रेशियो भी खराब कर रहा हूँ मैं। मतलब मैंने अभी माउस छोड़ा नहीं है, जाहिर है, वरना मैं इसे देखें कम कर रहा हूँ, यहाँ से इस तरह कर रहा हूँ। अगर मैं यही काम, अभी मैंने माउस छोड़ा नहीं है, माउस पकड़ा हुआ है मैंने, अगर मैं यही काम शिफ्ट के बटन को दबा के करूँ ना, तो ये बराबर बड़ा छोटा होता है, मतलब चारों तरफ से। तो शिफ्ट का बटन यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जो जिन्होंने फोटो फोटोशॉप में काम किया है, इलस्ट्रेटर या फोटोशॉप में, तो आप मेरी बात को समझ रहे होंगे। वहाँ पर हम इस तरह ही करते थे कि शिफ्ट के बटन को प्रेस करके जब करते थे तो एस्पेक्ट रेशियो जो है वो मेंटेन रहता था, शिफ्ट को छोड़ के करते थे तो वो नहीं रहता था। तो जिन्होंने इलस्ट्रेटर वगैरह पे काम किया है उनको पता होगा। तो खैर ये इमेज अभी मैंने सिर्फ लाकर ऊपर रखी है। क्यों रखी है? क्योंकि मैं फ्रेम को अपने रिसाइज करना चाह रहा हूँ। तो फ्रेम एटलीस्ट मुझे चाहिए, ये इस साइज का फ्रेम चाहिए, जो कि क्या बना 400 बाय 599, मतलब 600। तो अभी इमेज को भूल जाएँ, फ्रेम को क्लिक करके यहाँ से इसको पहले एक फिक्स साइज दे देते हैं, 600, 400 बाय 600 बन गया मेरा फिक्स साइज। अब मैं इमेज मेरी अभी भी फ्रेम के अंदर नहीं है। फ्रेम पहले करना कैसे इमेज को फ्रेम के अंदर वो देखते हैं। पहले हम फ्रेम को क्लिक करते हैं। लेफ्ट साइड पर फ्रेम टू के नाम से ये फ्रेम है, फ्रेम टू के नाम से फ्रेम है ना। तो इसको क्लिक करें, यहाँ पर इसको लिख दें, अ, इसका नाम भी दे सकते हैं यहाँ पर हम साइड इमेज, नहीं, साइड इमेज फ्रेम कर देते हैं, साइड इमेज फ्रेम। ठीक है, ये साइड इमेज फ्रेम है। अब मुझे पता है ये वाले फ्रेम है। अब तस्वीर को क्लिक करें, यहाँ पिक्चर को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको पता चलता है कि वो साइड इमेज फ्रेम के ऊपर है। ठीक है, ऊपर रखी है ये तस्वीर। तो इसको मैं देखें, यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ और खींच कर, मतलब ड्रैग करके, मैंने माउस छोड़ा हुआ नहीं है, माउस पकड़ा हुआ है मैंने, माउस का क्लिक अभी मेरे हाथ में ही है। देखें जैसे ही मैं इस साइड इमेज फ्रेम के ऊपर आऊँगा तो ये पूरे फ्रेम को कवर कर लेगा। अगर मैं इस पोजीशन में अगर मैं अपने माउस को छोड़ूं तो ये जो पिक्चर है ना वो फ्रेम के अंदर चली जाएगी। देखें दोबारा से, अभी मैं मैंने माउस को नहीं छोड़ा हुआ है, दोबारा दिखाता हूँ मैं आपको। इस पिक्चर को थोड़ा यहाँ नीचे करता हूँ, अभी इसकी टांगे बाहर आ गई। सही है। अभी देखें ये फ्रेम का मैंने नाम लिखा तो मैं समझ पा रहा हूँ ना कि साइड इमेज फ्रेम ये है। अब पिक्चर को क्लिक करें। अब ये जो पिक्चर है ये मेरे फ्रेम के बाहर है, मतलब एक तो है ऊपर और ऊपर से फ्रेम के अंदर भी नहीं है, बाहर है और ऊपर रखा हुआ है। हो सकता है आपका नीचे आ रहा हो या ऊपर आ रहा हो।
तो अब हमने इस पिक्चर को क्या करें, अ, पकड़ें कैसे, माउस से क्लिक करके रखना है। माउस से क्लिक करके रखा मैंने और खींचा, ऐसे ड्रैग किया। अब मैं किसी भी फ्रेम में रख सकता हूँ, इसे नीचे वाले फ्रेम में रख दें, उस फ्रेम में रख दें, हमें रखना तो इसमें ना साइड इमेज फ्रेम में। जब ये चकोर, ये देखें यहाँ पर पूरा कवर कर रहा है स्क्वायर, ये जो ये लाइन आ गई ना ब्लू कलर की, तो ये लाइन इस बात की निशानी है कि ये पिक्चर अब इस फ्रेम के अंदर चली जाएगी। इसको मैं अंदर कर दूँ, देखें मैं अंदर कर दे रहा हूँ। अब देखें कट गई तस्वीर। कटी नहीं है असल में, वो छुप गई है नीचे की तरफ से। तो अब ये आपको समझ आएगा क्या कि ये जो पिक्चर है उसके साथ क्या हुआ। ये जो पिक्चर है उसके साथ कुछ नहीं हुआ, वो पहले बाहर रखी थी, अब फ्रेम के अंदर कर दिया आपने उसको। कैसे किया, माउस से पकड़ के उसके अंदर कर दिया। बाहर निकालूं दोबारा से प्रैक्टिस के लिए, दोबारा से बाहर निकालूं, देखें अभी मैं इसको छुपाऊँगा तो ये इमेज को भी छुपा लेगा, ओपन करूँगा तो इमेज दिखा देगा। इमेज बाहर कैसे निकालूँगा फ्रेम से, इसको क्लिक करूँगा इमेज को, और यहाँ पर आकर इस भाई इस फ्रेम का भी तो बाहर ये फ्रेम है ना, तो इस फ्रेम पर छोड़ दें इसे लाकर, बाहर आ गया देखें। अब नजर आ रही है ना नीचे से तस्वीर। तो अब तस्वीर को दोबारा से अंदर ही कर दें इसके, ठीक है। अच्छा अब इसको सेंटर में करना है पिक्चर को। पिक्चर को सेंटर में करने के लिए आपको ये करना चाहिए कि पहले तो पिक्चर को आप क्लिक कर लें, यहाँ से मैंने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ से भी कर सकते हैं। और क्या करें, ऊपर चलते हैं, यहाँ पर लेआउट के अंदर आ जाएँ। लेआउट में, लेआउट के अंदर आप ये जो फिट टू रिसाइज था ना, मैं चाहता हूँ कि इसका जो फ्रेम है, इसका जो फ्रेम है वो बहुत ज्यादा मतलब ऐसा ना हो कि जो है ना वो, वैसे तो फ्रेम ये ऑटो लेआउट पर हुआ हुआ है मेरे ख्याल से, और मैंने तस्वीर के साइज को ही खराब कर दिया जबरदस्त। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, ठीक है। डबल क्लिक करके इमेज को सेलेक्ट करूँगा, फिर टू रिसाइज कर लूँगा सिर्फ अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए कि इसका फ्रेम जो है ना वो ऐसा ना हो कि भाई फ्रेम जो है वो बहुत बड़ा हुआ है। फिर टू रिसाइज कर लिया, हुआ कुछ भी नहीं, मुझे सेटिस्फेक्शन हो गई कि जितनी ज़रूरत है फ्रेम को बड़ा होने की इमेज के हिसाब से, फ्रेम इमेज के हिसाब से उतनी बड़ी हो गई है। ये फिट टू रिसाइज करने से ये हो गया, ठीक है। अब क्या करूँ, फ्रेम को इमेज को बिल्कुल सेंटर में कैसे लेकर आऊँ? दो तरीके हमने बटन में भी तो यही सीखा था, किसी चीज को किसी के सेंटर में लाने के लिए तीन तरीके देखे थे हमने। सेलेक्ट करके लाता हूँ, क्या रेड लाइनें मिलेंगी यहाँ पर? बिल्कुल मिलती हैं। ऊपर नीचे से तो हो गया, यहाँ से भी मिल रही है, देखें यहाँ से भी मिल रही है। एक तरीका ये सीखा था हमने, ऐसे भी सेंटर में आ जाएगा। दूसरा क्या सीखा था कि अपने कंटेंट से बात करें। इस वक्त मेरा कंटेंट कौन है? इमेज है मेरा कंटेंट। इमेज को मैं क्लिक करके पोजीशन के अलाइनमेंट को मैं बोलूँगा कि भाई ये ऊपर नीचे से बराबर और दोनों साइडों से बराबर। तो कंटेंट अपने बाहर वाले फ्रेम के हिसाब से अपने आप को सेंटर कर लेगा। एक तरीका ये सीखा था हमने।
और फिर इमेज को मैं साइड में कर देता हूँ। तीसरा क्या था, ऑटो लेआउट। वो लेकिन ऑटो लेआउट में मैं बात किससे करता हूँ, फ्रेम से बात करता हूँ। तो मैं फ्रेम को क्लिक करूँगा और यहाँ पर आऊँगा लेआउट में। लेआउट को मैं फ्रेम को मैंने क्लिक किया हुआ है, ठीक है। और फ्रेम लेआउट पर आया, लेआउट पर यहाँ पर कॉर्नर वाले आइकन को क्लिक करूँगा तो ये मुझे ऑटो लेआउट पर ले जाएगा। अब जब ये ऑटो लेआउट पर ले जाएगा तो आपने पहले भी देखा था कि ये इसने ऐसे ही किया था कि ये इसने इस तरह ही किया था, उसने बर्बाद कर दिया था। <laughs> तो खैर, यहाँ पर अलाइनमेंट को पहले आप सेट करें। तो क्या कॉर्नर पर चाहिए, नहीं चाहिए, सेंटर में चाहिए ना, तो सेंटर में कर लेते हैं। और सेंटर में करने के बाद हम ने करना ये है कि विड्थ हमने रखी थी फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड, और ये हमने रखी थी सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड। ठीक है, वापस सेट हो गया। पिक्चर भी सेंटर में आ गई। अब इसका फायदा ये है ऑटो लेआउट का कि आप इसको फ्रेम को बढ़ा लें, कम कर लें, वो रहेगा सेंटर में। तो कंट्रोल जेड करके मैं सही कर देता हूँ और दोबारा से ऐसा ना हो कि मेरे ये जो लेआउट में बने हुए हैं उससे ये थोड़ा बाहर आ गया हो, तो मैं इसको थोड़ा बाहर करके वापस से सेट करता हूँ। देखें ये रेड लाइनें बता रही हैं कि बिल्कुल परफेक्ट जगह पर है, और थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ यहाँ पर। ये बिल्कुल परफेक्ट है, रेड लाइनों पर ये बिल्कुल फॉलो कर रहे हैं, इसे मैं छोड़ देता हूँ यहाँ पर। ठीक है, तो अब मुझे क्या करना है, हो गया ये, अब आगे का काम करना है। तो आगे यहाँ पर कुछ लिख लेते हैं, नीचे एज अ कंटेंट कुछ लिख लेते हैं ताकि वो बताए कि अ, यहाँ पर ये वेबसाइट वगैरह इसके बारे में या फिर इसके बारे में बता दे कि वो क्या करती है। तो ये इस जगह पर मुझे कुछ लिखना है, किस तरह लिखूँगा मैं मैं यहाँ पर टेक्स्ट लेता हूँ एक टेक्स्ट को सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। आपका मेरे तरह ही छोटा आ रहा होगा, बहुत छोटा, उससे हम बड़ा तो कर ही सकते हैं, लेकिन पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ discover and find your own fashion. ठीक है। अब ये जो आपने लिखा है इसको, जाहिर है इसके साइज को बड़ा करना है ना, तो डबल क्लिक करें। ठीक है, ताकि वो पूरा टेक्स्ट जो है वो सेलेक्ट हो जाए। अब क्या करूँ, डबल क्लिक करने के बाद फॉन्ट को बड़ा करना है मुझे, तो फॉन्ट हमने कैसे बड़ा किया था, टाइपोग्राफी से। तो सेलेक्ट तो हुआ वह, अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पर नीचे मैं आऊँगा, तो नीचे आने के बाद मैंने क्या बोला था, टाइपोग्राफी का जो ये वाला नंबर होता है वो फॉन्ट साइज होता है। तो फॉन्ट साइज फिफ्टी छोटा है, इसे मैं हंड्रेड करके देखता हूँ। हंड्रेड जो है वो सही है, हंड्रेड सही है बिल्कुल, लेकिन मैं इसे हंड्रेड नहीं एटी रखूँगा। तो डबल क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ और टाइपोग्राफी यहाँ पर है, इसे मैं एटी कर देता हूँ।
ठीक है, अब ये पहले लेआउट पर सेट होगा, कॉर्नर से बिल्कुल लेआउट पर सेट है। ऊपर से भी बराबर कर देता हूँ अपने इस तस्वीर वाले फ्रेम के, और यहाँ से लेआउट की लकीर बिल्कुल बराबर है, वहाँ से तस्वीर का टॉप बिल्कुल अलाइन हुआ हुआ है, यहाँ पर मैं इसे छोड़ देता हूँ। ठीक है, अब डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पर लिखा है डिस्कवर एंड, तो फाइंड के ऊपर आकर क्लिक, फाइंड के ऊपर आकर क्लिक कर दें, यहाँ ओन फैशन के ऊपर आकर क्लिक कर दें, तो ये कुछ इस तरह है। अब जाहिर है आपको जो इसका एक, इसकी जो फॉन्ट फैमिली है, हम सीएसएस में फॉन्ट फैमिली कहते हैं ना, तो इसकी जो फॉन्ट फैमिली है वो अगर आप चेंज करना चाहें तो आप वो कर सकते हैं। जैसे कि आप इसको डबल क्लिक करें और आप इस पूरे को डबल क्लिक करें, तो डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप नीचे आएँगे तो आपको टाइपोग्राफी के अंदर ही आपको देखें यहाँ पर ऊपर कितने सारे फॉन्ट इन्फर लिख, आपका भी इंटर लिखा होगा। इंटर के साथ जैसे ही आप ओपन करते हैं तो आपको कितने सारे देखें मिल जाते हैं। आपको क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, आप माउस को सिर्फ ऊपर से अ, घुमाते रहें, वो आपको सारी चीज़ें दिखाएगा। तो जो आपको लगे कि ये सही है उसके ऊपर आप सेलेक्ट कर लें। जैसे कि मैं ले ले जी, तो मैं आपसे ये कह रहा था कि इसके स्टाइल को अगर आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं ना, इस तरह आपको जो अच्छा लग रहा है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल जो है वो अ, इसे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। और इसे सेलेक्ट करने के बाद अब मुझे थोड़ी सी इसकी चेंजिंग भी करनी पड़ेगी ज़ाहिर है। तो सबसे पहले तो मैं आता हूँ अपने स्केल में। ठीक है, स्केल से मैं इसे थोड़ा सा ड्रैग कर लेता हूँ। ठीक है, इतना काफ़ी है। अब यहाँ पर ऊ- वो फ्रेम के ऊपर से और लेआउट के साइड से दोनों जगहों से ये बराबर है। ठीक है, यहाँ पर इसे मैंने छोड़ दिया है। फॉन्ट कहाँ से आएगा, देखें फॉन्ट आपने जो लिखा है उस पहले तो उस पर डबल क्लिक करें, कर दिया। फिर आप टाइपोग्राफी ढूंढें राइट साइड पर, यहाँ पर जो सबसे पहला वाला जो ये ड्रॉप डाउन मेन्यू है ना, ये आपके फॉन्ट का ही है, ये आपके फॉन्ट का ही है। और ये मैंने सही कर लिया है। अभी इसको देखते हैं कि ये बोल्ड किस तरह होगा, बोल्ड किस तरह होगा वो देखते हैं। तो टाइपोग्राफी से ही होगा जाहिर है, क्योंकि लिखने वाली सारी चीजें इधर से ही हो रही हैं। फॉन्ट के टेक्स्ट को पहले थोड़ा सही कर लेते हैं, जैसे 97.4 को हम कर लेते हैं 100 कर देते हैं। ठीक है, अब 100 के साथ ये जो है ना रेगुलर लिखा है, इस रेगुलर को रेगुलर में तो कोई ऑप्शन नहीं है। अप्लाई वेरिएबल के अंदर क्या है? यहाँ से मुझे नीचे की तरफ सिक्स हंड्रेड सेमी बोल्ड ये सारी चीज़ें नज़र तो आ रही हैं, तो मैं ट्राई करता हूँ। कुछ हुआ क्या? चलें रेगुलर पर ही रहने देते हैं। बोल्ड का कोई ऑप्शन, लाइन हाइट है, लाइन स्पेसिंग है, और कुछ एक और ऑप- यहाँ पर आइकन है। आइकन का बंद ही कर दें इसको। अलाइनमेंट, अलाइनमेंट, और यहाँ पर भी एक आइकन है, ये क्या करता है? टाइप सेटिंग। टाइप सेटिंग के अंदर क्या है? ट्रंकेट है, पैराग्राफ स्पेसिंग, लिस्ट वर्टिकल ट्रिम और बाकी चीज़ें इसको भी बंद कर। डिटेल्स भी है यहाँ पर। डिटेल्स में नंबर, ठीक है, इसे भी बंद करें। अ, ठीक है, तो इसे रहने देते हैं जैसा ये है वैसे ही रहने देते हैं। उसके बाद जो है हम क्या करेंगे, नीचे जो यहाँ पर लिखा है उसको बनाते हैं। तो दोबारा से क्या करते हैं, एक टेक्स्ट लेते हैं। जी जी, दूसरे नॉर्मल टेक्स्ट अगर आप लेंगे ना तो वो बोल्ड हो जाता है वहाँ रेगुलर से ही। ये नहीं हो रहा है, अभी दूसरा टेक्स्ट ट्राई करते हैं हम। तो टेक्स्ट लेंगे दोबारा से, टेक्स्ट सेलेक्ट किया, कहीं भी एक क्लिक कर देंगे और यहाँ पर इसे लिखते हैं। जी, तो यहाँ से ये मैंने लिख लिया है। अब इसके बाद जो है सबसे पहले क्या करेंगे, इसके फॉन्ट के साइज को छोटा करते हैं। तो आप देखें जो ऊपर आपने ये जो नेविगेशन वगैरह बनाया है, होम शॉप फीचर, इसके साइज को देखें, इसको डबल क्लिक करें तो टाइपोग्राफी में इसका जो साइज है वो ट्वेंटी वन मतलब ट्वेंटी टू के बराबर है। तो इससे जो है वो आप रख दें ट्वेंटी के बराबर। तो इसको क्लिक करें, टाइपोग्राफी में आए, यहाँ पर आप इसे कर दें ट्वेंटी के बराबर। ठीक है, अब जो ये ट्वेंटी है ये अपने फॉन्ट स्टाइल की वजह से इस तरह लग रहा है, तो उसको अभी हम करते हैं चेंज। तो डबल क्लिक करें आप इसके ऊपर, और डबल क्लिक करने के बाद आप पहले तो ट्वेंटी को थोड़ा ट्वेंटी टू कर लेते हैं, और यहाँ से इससे सेलेक्ट करते हैं। तो मुझे लग रहा है कि शायद ये वाला सही है, इंस्ट्रूमेंट सेंस वाला जो सबसे पहला वाला है, ये सही है पहला वाला, तो इसे ही क्लिक कर लेते हैं। और मुझे लग रहा है कि ट्वेंटी टू भी नहीं, इसे हम रखेंगे ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर। अब यहाँ से ऑफ स्टाइलिश के बाद से मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ।
ठीक है, तो इससे सबसे पहले तो मैं यहाँ से स्पेसिंग दे देता हूँ, इतना काफ़ी है। और जो आप यहाँ पर गौर कर रहे होंगे कि दोनों वर्ड के बीच में जो हमारे वाले स्पेसिंग है वो कम है ना, वो फैशन के एंड तक तो आना चाहिए एटलीस्ट। तो किस तरह करेंगे आप इसको? पहले तो इसकी स्पेलिंग को सही कर लेता हूँ मैं। अच्छा, यहाँ पर देखें, इसको इस तरह करेंगे कि टाइपोग्राफी से ही ढूंढेंगे जाहिर है। तो लेटर स्पेसिंग को ट्राई कर सकते हैं हम, लाइन हाइट को ट्राई कर सकते हैं। और अप्लाई वेरिएबल्स में क्या है? अप्लाई वेरिएबल तो बंद ही कर दें। यहाँ से इसको टाइप सेटिंग के अंदर आते हैं, बेसिक में जाते हैं, पैराग्राफ स्पेसिंग ये ट्राई करते हैं, क्या है देखते हैं, टेन करते हैं इसे। तो अच्छा, वो ऊपर से नीचे का गैप है और ये बिल्कुल परफेक्ट है, टेन कर दिया मैंने पैराग्राफ स्पेसिंग को। और यहाँ और तो कुछ भी नहीं है, तो इसको बंद करें। टाइपोग्राफी में यहाँ पर ही देखते हैं, लेटर स्पेसिंग को देखते हैं। तो यहाँ पर इससे मैं कर देता हूँ फाइव परसेंट। ठीक है, अच्छा है ये, फाइव परसेंट अच्छा है। आई थिंक मैं इसको सिक्स परसेंट पे रख कर ना बस यहाँ तक ही रखूँगा। तो इस तरह इसे हम कर लेते हैं, ठीक है। डबल क्लिक करके मुझे यहाँ पर एक चीज़ और याद आ रही है कि इसके अंदर देखें, अगर आप चाहते हैं ना कि आप अपर केस यूज करना चाहते हैं, आप लोअर केस यूज करना चाहते हैं, टाइटल केस चाहते हैं, तो ये सब भी इसके अंदर है, करके देखें क्या। अपर केस करूँगा तो सारे के सारे अपर हो जाएँगे, देख रहे हैं। तो हमारा वाला बेसिकली टाइटल केस वाला है, तो इसको मैं टाइटल केस में कर दूँगा। और केस सेंसिटिव मतलब आप चाहें तो रख दें, नहीं चाहे तो इसका मतलब कोई काम नहीं है, अ, लेकिन इसका काम है, इस केस का टाइटल केस जो है वो हमारा वाला टाइटल केस है, इसलिए मैंने टाइटल केस कर दिया। ठीक है, कहाँ से किया था दोबारा अगर आप पूछेंगे तो मैं ये बताऊंगा, डबल क्लिक किया था, टाइपोग्राफी में गए थे, यहाँ से जो ये सेटिंग टाइप सेटिंग का जो आइकन है इसे क्लिक किया था। इसके क्लिक करने पर डिटेल के अंदर गया था, डिटेल में मुझे नीचे की तरफ यहाँ लेटर केस में यहाँ पर मिला है टाइटल केस। तो ये मैंने कर लिया। अब उसके बाद एक है, एक बनाना है हमें बटन। तो बटन बना लेते हैं। बटन तो आपको पता है कि किस तरह बनेगा, कॉपी करके भी ला सकता हूँ मैं यहाँ से, लेकिन मैं नहीं लाऊंगा, मैं बनाऊंगा। तो मैं बनाने के लिए क्या करूँगा, अ, सबसे पहले मैं लूंगा एक फ्रेम। यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ फ्रेम को सेलेक्ट करके, और फ्रेम को यहाँ से मैं थोड़ा इस तरह कर लेता हूँ। अब फ्रेम तो है मेरे पास यहाँ पर, फ्रेम को क्लिक करके टेक्स्ट को लेकर इसके अंदर क्लिक कर दूंगा ताकि खुद ब खुद ही फ्रेम के अंदर ही आ जाए मेरा टेक्स्ट। क्या लिखूं, एक्सप्लोर नाउ। अब एक्सप्लोर नाउ लिख तो दिया, लेकिन गलती ये हो गई कि ये पूरा कैपिटल में लिखना था। तो क्या करें, इसको भी सही कर सकते हैं ना। पूरे इसके टेक्स्ट को क्लिक किया, टाइपोग्राफी में गए, उसी में गए, डिटेल्स में गए और अपर केस कर दिया, हो गया। ठीक है, अब ये इस फ्रेम के अंदर है, तो सारे तरीके पता है आपको। तो हम क्या करेंगे, हम ऑटो लेआउट वाला ट्राई करेंगे। तो फ्रेम को मैंने क्लिक किया हुआ है, ऊपर आऊंगा लेआउट में, यहाँ पर कॉर्नर वाले को क्लिक करूंगा ताकि मैं ऑटो लेआउट में चले जाऊं, और यहाँ से सेंटर सेलेक्ट हुआ हुआ है बिल्कुल। यहाँ से मैं मार्जिन, वैसे तो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हुआ हुआ है, लेकिन मैं मार्जिन को थोड़ा और सेट करूंगा, मतलब ऊपर की मार्जिन, ऊपर की तरफ के मार्जिन और साइडों के मार्जिन को मैं करूंगा। तो अ, इसको मैं इस तरह करता हूँ कि 19 को मैं 12 कर लेता हूँ, और इससे जो है वो हमें रखने चाहिए 20 शायद, लेकिन हमें नज़र कुछ नहीं आ रहे। तो थोड़ा सा 12 जो है वो आई थिंक 14 होने चाहिए। ये ठीक है, लेकिन इसको बैकग्राउंड कलर देना है इस फ्रेम को, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है तो फिर अ, हमारा काम नहीं होगा। तो कैसे करूं, फ्रेम को सेलेक्ट करता हूँ, नीचे आऊंगा और नीचे आने के बाद फिल, मैंने आपको बताया था कलर फिल से करते हैं। फिल लिया, फिल ने कलर्स दे दिया मुझे। पैलेट खोलूंगा, पैलेट से मैं अभी फिलहाल कोई भी कलर यहाँ से ले सकता हूँ। तो मैंने एक ग्रेश कलर ले लिया और इससे बंद कर देता हूँ। अभी इसके अलाइनमेंट सेट करूंगा मैं। तो इसकी जो अलाइनमेंट है, ऑटो लेआउट हुआ हुआ है, अब ये इसको मैं कहीं पे ले जाऊं अंदर का टेक्स्ट जो है वो इसके साथ ही चलने वाले हैं। सबसे पहले तो लेआउट के बराबर कर दूं इसे लाइन के, और नीचे इसके फ्रेम की लाइन से इसको फॉलो करवा देता हूं। देखें दोनों चीजें सेट हो गई, इसे छोड़ दिया। यहाँ पर एक्सप्लोर नाउ ये सारी चीजें मैंने लिख दी हैं। अब जो है अब जो है ये हो गया। अब क्या करते हैं, अब इसकी कलरिंग करते हैं। तो कलरिंग करने के लिए मुझे यहाँ पर सबसे पहले तो अपने लेआउट को मैंने कर लिया है सेट, ठीक है। अब मैं अपने लेआउट को बंद करूँगा। कैसे बंद करूँगा? आता हूँ सरफेस प्रो, ये जो लिखा हुआ है ऊपर, इसको क्लिक करता हूँ। मतलब सबसे जो अपना पीछे वाला जो मेरा डिव है, या कह लें जो मेरा डेस्कटॉप है, पेज है, कुछ भी कह लें इसको, उसको क्लिक किया मैंने जिसके अंदर ये तमाम चीज़ें। क्लिक करने के बाद लेआउट ग्रिड है यहाँ पर, इसी से हमने कॉलम्स बनाए थे, ये दिखने वाले बारह कॉलम। तो इसको मैं क्या करूँगा, हाइड कर दूँगा, मुझे डिलीट नहीं करना है, क्या पता बाद में दोबारा यूज करूँ, और डेफिनेटली दोबारा यूज करना ही है मुझे इसे। तो मैं इसे अभी हाइड कर दूँगा। हाइड कर दिया। अब हाइड करने के बाद देखें इसकी शक्ल इस तरह आ रही है, और ये बहुत सही लग रही है मुझे। जी, क्या कहते हैं आप? देखें तो यहाँ पर जो मैंने आपको एक्सटेंशन बताया था ना, कलरजिला, तो कलरजिला यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ और कलर्स देते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जो इसके टी शर्ट का कलर है ना, यहाँ टी शर्ट का जो कलर है ये लेते हैं। ठीक है, ये अच्छा कलर है थोड़ा। तो ये मुझे कैसे मिलेगा? कलर पिकर पैनल को मैं क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पर हेक्स कोड मिल जाएगा। इसको कॉपी कर लेता हूँ और आ जाता हूँ अपने discover and find your own fashion में, इसको डबल क्लिक कर लिया है। इसके अंदर मुझे ढूंढना है फिल को। फिल कहाँ पर है? ये है फिल। इसके फिल के यहाँ पर जो जीरो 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 लिखा है, इस पर एक दफा भी क्लिक करेंगे तो सेलेक्ट हो जाएगा, मिटा के ये पेस्ट कर दें और वो इस कलर में आ जाएगा। ठीक है, तो यही सेम कलर मैं बटन के ऊपर भी देना चाहता हूँ। ठीक है, बटन का जो बैकग्राउंड है ना उसके ऊपर भी मैं देना चाहता हूँ। तो बट अब मैं अ, वो तो है ना मेरे पास, कॉपी किया हुआ है ना। तो लेकिन क्या हो कि एक जो आपने कलर बनाया है उस कलर को आप मल्टीपल जगहों पर अगर आप यूज करना चाहें तो क्या आप बार बार जाकर हेक्स कोड ढूंढते रहेंगे कि three six double five six seven वाला कलर चाहिए मुझे, या लिख कर रखेंगे अपने पास? इस तरह तो नहीं करेंगे ना। तो ये एक डिफॉल्ट कलर है मेरा, क्या पता मैं इसे और भी यूज करूँ, और जगहों पर यूज करूँ, हो सकता है, पॉसिबल है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस कलर को सेव कर सकता हूँ अपने नाम से, ताकि मुझे मेरी याददाश्त में रहे कि ये वाला कलर है। तो अभी कैसे इसको सेव करूँ देखें। यहाँ पर मैंने इसके अप्लाई स्टाइल एंड वेरिएबल्स पे मैं क्लिक करूँगा।
और प्लस के आइकन पे मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पर कोई एक नाम दे दूँगा, जैसे कि मैं दे देता हूँ यहाँ पर मेन फॉन्ट कलर, इसको कैमल केस में कर देता हूँ, मेन फॉन्ट कलर। ठीक है, ये मैंने कर दिया और क्रिएट स्टाइल कर दें। अभी बन गया वो मेन फॉन्ट कलर। तो अब इसको ट्राई करते हैं, क्या मुझे ये कलर यहाँ पर मिल सकता है? बटन के ऊपर मैं अगर फ्रेम को मैंने बटन के सेलेक्ट कर लिया, इसके फिल को ढूंढा, अब मुझे वो कलर कहाँ से मिलेगा? तो इस जाहिर है इसको ही क्लिक करूँगा तो वो मुझे दिखाएगा कि इसके अंदर आपने एक मेन फॉन्ट कलर बना कर रखा है। इसको जब सिर्फ मैं क्लिक करूँगा उसका बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। ज़बरदस्त। अब मैं और क्या कर सकता हूँ, इसके टेक्स्ट को वाइट कर सकता हूँ। तो एक्सप्लोर नाउ को मैं डबल क्लिक करता हूँ ताकि सही से पूरा टेक्स्ट सेलेक्ट हो। फिल को ढूंढता हूँ, फिल यहाँ पर है। इसको वाइट करना है मुझे तो कॉर्नर पर पकड़ के सबसे ऊपर ले जाता हूँ, तो ये वाइट हो गया। ठीक है, अब क्या करूँ? तो अब एक काम ये करता हूँ कि बैकग्राउंड को वाइट नहीं रखते हैं, बैकग्राउंड को ट्राई करते हैं वैसे। तो इसके लाइट स्किन लाइट कलर को ले लेते हैं, यहाँ से ये थोड़ा लाइट है। तो देखते हैं, अच्छा नहीं लगा तो हटा देंगे। तो यहाँ पर सरफेस प्रो को ही क्लिक कर लेते हैं और इससे फिल के अंदर आकर इसके ये कलर देकर देखते हैं। बहुत ही बुरा लग रहा है, इससे ज़्यादा बुरा नहीं देखा मैंने। तो इसे कंट्रोल जेड कर देता हूँ मैं। कंट्रोल जेड से तो ये नहीं जा रहे, तो इसको फिल में जाते हैं और कलर को यहाँ से रिमूव कर देते हैं, माइनस के या निशान से रिमूव कर देते हैं। ये तो चला ही गया। तो फिल को दोबारा से क्लिक करेंगे और वाइट कलर यहाँ से आ जाएगा। तो अभी से यही रखते हैं, कंट्रास्ट बाद में देखते हैं क्या करना है। तो लॉगिन जो है वो ट्रांसपेरेंट है और जो डार्क शेड में है ना, तो उससे हम इस तरह ही करते हैं कि अ, यहाँ पर जो ये होम शॉप फीचर्स ये सारी चीज़ें इनको इस तरह ही रखेंगे। सिर्फ जो ये होम है उसे मैं एक्टिव कर देता हूँ इस कलर से। एक्टिव पता है ना कि अभी आप होम पर ही तो खड़े हैं, तो वो आपको ये बताता है कि होम अगर एक्टिव हुआ हो तो वो आपको यही बताता है। मैं होम को डबल क्लिक करूँगा, अ, यहाँ से मैं फिल को ढूंढूँगा और फिल के अंदर ये जो इसको क्या नाम है इसका, अप्लाई स्टाइल एंड वेरिएबल्स, बेसिकली आपने कलर का वेरिएबल बना कर रख लिया है। तो इस वेरिएबल को ओपन करके मेन फॉन्ट कलर को कर दूँगा तो ये थोड़ा क्या हो जाएगा, ये इस तरह आ जाएगा। ब्लू कलर आपको ज़्यादा फर्क तो नहीं लग रहा होगा ब्लैक और ब्लू में, जाहिर है, लेकिन ये उसी कलर का हो गया ये। और इसके नीचे मैं चाहता हूँ मैं एक लाइन दे दूँ, तो लाइन कैसे दूँ, यहाँ पर लाइन है मेरे पास, इस लाइन को मैं यहाँ से बना सकता हूँ। और जाहिर है ये लाइन मैंने सीधी नहीं बनाई है, तो इस लाइन को मैं थोड़ा सेट कर लूँगा, थोड़ा जूम कर लेते हैं। और इस लाइन को भी मैं फिल कर देता हूँ, सेम वेरिएबल दे देता हूँ इससे भी। लाइन सेलेक्ट किया, फिल लिया, और सेम वेरिएबल कलर, ये सेलेक्ट नहीं हुआ है। लाइन को शायद दूसरे तरीके से कलर देते हैं, स्ट्रोक से देते हैं शायद कलर। तो स्ट्रोक में ट्राई कर लेता हूँ, कोई बात नहीं। यहाँ से मेन कलर, हाँ स्ट्रोक से देते हैं लाइन को कलर। तो इस तरीके से लाइन भी कलर हो गई है। और ट्राई करते हैं सरफेस को, यहाँ से मैं सेलेक्ट करता हूँ।